हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Love Babbar and welcome to the channel Codehelp. हम पहुंच चुके हैं हमारे लेक्चर नंबर 77 पर। heaps का ये लास्ट लेक्चर होने वाला है। यहाँ पर हम heaps के हीप के हार्ड लेवल क्वेश्चन करने वाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछ लिए जाते हैं आपके इंटरव्यूज के अंदर, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं ये। इसको हम सॉल्व करेंगे बहुत ही आसान तरीके से। चलते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। पहले क्वेश्चन का नाम है smallest range in k list, ठीक है। फटाफट लिख लेते हैं और शुरू करते हैं। Smallest range in k list, ठीक है। क्या होता है इसके अंदर? मैंने बोला बहुत सिंपल चीज़ है, आपको इनपुट के अंदर के लिस्ट दी हुई होगी, ठीक है। के मतलब एक नंबर है, के एक इंटीजर है जो कि आपको दिया हुआ है। तो टोटल आपको इनपुट के अंदर के लिस्ट दी हुई है यार, ठीक है, इस प्रकार, ठीक है। लिंक लिस्ट भी हो सकती है, एरेज भी हो सकते हैं, जो भी देना चाहे। तो उन्होंने बोला कि आपको के लिस्ट इनपुट में दी हुई है, ये के लिस्ट है, आपको क्या करना है, आपको मुझे आउटपुट के अंदर ये बताना है स्मॉलेस्ट रेंज, ऐसी स्मॉलेस्ट रेंज मुझे आउटपुट में दे दो, ऐसी स्मॉलेस्ट रेंज मुझे आउटपुट में दे दो जिस रेंज के अंदर हर लिस्ट का एलिमेंट आ जाए, हर लिस्ट का एटलीस्ट एक एलिमेंट तो आ ही जाए। ये बात समझ में आ रही है? तो मैंने क्या बोला कि मेरे को इनपुट में के लिस्ट दी हुई है, ये मुझे के लिस्ट दी हुई है, मुझे आउटपुट के अंदर एक रेंज दे दो यहाँ से लेके यहाँ तक, जिस रेंज के अंदर हर लिस्ट में से एटलीस्ट एक एलिमेंट तो आता ही हो। समझ में आई? एग्जाम्पल दिखाएं? चलो एग्जाम्पल दिखाते हैं आपको। तो हमने क्या बोला, मान लो पहली लिस्ट आपकी ये है कि वन, टेन और फाइव और इलेवन, ठीक है। एक कंडीशन ये है कि जो लिस्टेड है सॉर्टेड है, वन, टेन, इलेवन पहले लिस्ट हो गई। सेकंड है टू, थ्री और ट्वेंटी, अगली है फाइव, सिक्स और ट्वेल्व। तो इसके अंदर आपका आउटपुट आ रहा है, क्या आउटपुट आ रहा है, वन से लेके फाइव। क्यों? क्योंकि वन से लेके फाइव में वन भी आ गया, टू भी आ गया, फाइव भी आ गया, ठीक है। वैसे थ्री भी आ रहा है इसके अंदर, बट ठीक है, इस रेंज के अंदर हर लिस्ट में से एटलीस्ट एक एलिमेंट तो आ ही रहा है। तो मुझे एक ऐसी लिस्ट, ऐसी, तो मुझे एक ऐसी रेंज प्रोवाइड कर दो जिसमें आपका हर लिस्ट में से एटलीस्ट एक एलिमेंट तो आ रहा हो, ज़्यादा आ रहा हो तो भी चलेगा। आपके दिमाग में हो सकता है भैया वन से टेन भी तो एक आंसर है, वन से टेन में तो सब आ रहे हैं, देखो वन भी आ रहा है, टेन भी आ रहा है, टू भी आ रहा है, थ्री भी आ रहा है, फाइव भी आ रहा है, सिक्स भी आ रहा है। मैंने बोला स्मॉलेस्ट नहीं है, इनका डिफरेंस कितना है, इनका डिफरेंस नाइन है, और इनका डिफरेंस कितना है, इनका डिफरेंस चार है, तो ये स्मॉलेस्ट हुई ना। तो रेंज तो बहुत सारी हो सकती है, रेंज में तो आप बोल दो वन से लेकर ट्वेल्व तक, वन से लेकर ट्वेल्व तक आपका, या फिर बोलो वन से ट्वेंटी तक, तो वन से ट्वेंटी में तो सारे के सारे एलिमेंट आ जाएंगे, बट वो स्मॉलेस्ट नहीं है ना, इनका डिफरेंस नाइनटीन आ रहा है, मुझे स्मॉलेस्ट रेंज चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ हम देख रहे हैं, हमें एक ऐसी रेंज निकालनी है जो कि स्मॉलेस्ट हो और उसके अंदर हर लिस्ट का एटलीस्ट एक एलिमेंट तो आता हो, तभी उसको हम बोल रहे हैं कि smallest range in k list, in k sorted list, right. तो इस प्रकार ये क्वेश्चन है। अप्रोच वाइज भैया किस प्रकार सॉल्व करना है, मैंने कहा अभी सॉल्व कर लेते हैं, बहुत आसान गेम है।
ठीक है, अपने अप्रोच निकालते हैं, हमारी एकदम ब्रेक ना हो। सबसे पहले अपने स्पॉन्सर को शाउट आउट देते हैं, फिर कंटिन्यू करते हैं। Thanks to them. Coding Ninjas क्या है? It is one of the largest coding education platform जहां पर आप बहुत प्रकार के कोर्सेज दे सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं पेड कोर्सेज के अंदर, आप चाहते हैं डेवलपमेंट कर लूँ यार, मशीन लर्निंग कर लूँ, एंड्रॉइड कर लूँ, वेब डेवलपमेंट कर लूँ, सिस्टम डिजाइन कर लूँ, core subject O S D B M S वगैरह पढ़ लूँ, मैं यार DSA कर लूँ, Java Python किसी भी लैंग्वेज के अंदर, तो आप यहाँ से वो पेड कोर्सेज ले पाएंगे। सबसे प्यारी चीज़ जो लोग तारीफ करते हैं Coding Ninjas की वो ये कि यहाँ पर one on one doubt resolving support available है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो एक से दो घंटे में रिजॉल्व कर दिया जाएगा। कोर्सेज जो बनाए जाते हैं बहुत वेल स्ट्रक्चर्ड वे में बनाए जाते हैं कि अगर आप मेहनत डालेंगे तो आपको रिजल्ट डेफिनेटली मिलने वाला है। कोर्स बनाने वाले बंदे ऑलरेडी बड़ी बड़ी कंपनियां फोड़ चुके हैं, तो उसके आपको टेंशन लेने की नीड नहीं है। लैंग्वेज की अगर बात करें, हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम आपको हिंट वीडियोस मिल जाएंगी। तो अगर आपको कोई भी पेड कोर्स खरीदना है तो अब आप समझदार हैं, आपके पास ये लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, इस पर क्लिक करके आप ले सकते हैं और ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट जो कि मैक्सिमम है वो आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।
तो पहले सबसे पहले ब्रूट फोर्स समझते हैं यार कि हमारे दिमाग में सबसे पहले क्या आ रहा होगा। ठीक है, हमने कभी क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर रखा, हमारे सामने पहली बार ये क्वेश्चन आया है और इसको मैं सॉल्व करना चाहता हूँ। ठीक है, तो मेरे पास इनपुट में लेट से तीन लिस्ट पड़ी है। लेट से के की वैल्यू जो थी वो थ्री थी और तीन लिस्ट पड़ी है जी मेरे पास, एक दस ग्यारह दो तीन बीस और पाँच छः बारह, ये तीन लिस्ट मेरे पास पड़ी है जी। मेरे दिमाग में कैसा क्या आ रहा है कि मैं क्या सॉल्व करूँ? ब्रूट फोर्स क्या कहता है कि सबसे आसान तरीका जो आपके दिमाग में आ रहा हो, मुझे क्या निकालना है, मुझे स्मॉलेस्ट रेंज निकालनी है, मुझे स्मॉलेस्ट रेंज निकालनी है। अगर मैं आपको ये बोलूँ, अगर मैं आपको ये बोलूँ कि सारी रेंज निकाल ले दोस्त, सारी रेंज निकाल ले जितनी एग्जिस्ट करती है, सारी की सारी रेंज निकाल ले, निकाल लोगे? सिंपल है ना यार। इस एलिमेंट को इसके साथ रखा, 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 सेम हमने बाकी सारे एलिमेंट्स के भी कर दिया। ठीक है, टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं? लेट्स से कि आपका जो साइज है वो है एन और ये नंबर ऑफ लिस्ट कितनी है के। टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हो गए? टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हो गए? एन स्टार के, एन स्टार के। तो हम क्या कर रहे हैं, हम सारी रेंज निकाल रहे हैं, तो हम हर एक वैल्यू के लिए कंपैरिजन कर रहे हैं उसका बाकी एन स्टार के वैल्यूज के साथ। समझ में आ रही है? अगर मैं आपको सिंपल ऐसा क्वेश्चन बोलता कि आपका सिंगल एरे है वन टू थ्री फोर और इसमें आपको हर किसी के साथ कंपेयर कराना होता, तो आपका आंसर क्या आता है भैया, इसमें time complexity of N square लगती, राइट। तो लेट्स से ये जो है इक्वल टू बड़ा वाला एन है और आप इसमें हर किसी को हर किसी से कंपेयर करवा रहे हो, तो आपकी कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो जाएगी, ओ ऑफ एन स्क्वायर हो जाएगी, that is N square K square. तो एन स्क्वायर के स्क्वायर में आपने सारी की सारी लिस्ट निकाल ली, सारी लिस्ट निकाल ली। अब मैंने क्या बोला, मुझे स्मॉलेस्ट चाहिए थी, हर लिस्ट का ना डिफरेंस चेक करते रहो, हर लिस्ट का डिफरेंस चेक करते रहो और जो भी स्मॉलेस्ट हो उसको स्टोर करते रहो। सिंपल है। तो मेरा जो सोल्यूशन हो गया वो एन स्क्वायर के स्क्वायर के अंदर आ गया। क्या ये अच्छा सोल्यूशन है? नहीं जी, बिल्कुल भी अच्छा सोल्यूशन नहीं है, तभी तो उसको ब्रूट फोर्स कहते हैं। तो बात समझ में आई, पहली अप्रोच जो मेरे समझ में आ रही है वो ये आ रही है कि मैं सारी की सारी लिस्ट निकाल लेता हूँ और चेक कर लूँगा, सारी की सारी लिस्ट निकाल लेता हूँ और चेक कर लूँगा कि यार ये स्मॉलेस्ट है, इसका एक और कंडीशन कि वो एटलीस्ट एक एलिमेंट हर लिस्ट में एग्जिस्ट करता हो। मतलब बहुत घटिया सोल्यूशन है, बट हाँ यहाँ से शुरुआत की जा सकती है, यहाँ से शुरुआत की जा सकती है कि हमने क्या किया, हमने सारी की सारी रेंज निकाल ली, फिर हर रेंज को वेरीफाई कर लिया क्या इस रेंज के अंदर एटलीस्ट एक एलिमेंट आता है हर लिस्ट में से और इसका डिफरेंस क्या है, अगर आता है तो उसके डिफरेंस के हिसाब से स्टोर करते हैं जो भी मिनिमम रेंज, जो भी मिनिमम रेंज आपकी बनती है, ठीक है। तो ये एक बहुत घटिया सोल्यूशन था, बट ठीक है, एक सोल्यूशन था। अब चलते हैं हमारे अप्रोच नंबर टू पर, और कैसे सॉल्व किया जा सकता है, और कैसे सॉल्व किया जा सकता है। मैंने बोला सोचते हैं, मैंने बोला सोचते हैं। तो हमने क्या किया, हमारे पास इनपुट में ना यार ये तीन एरे पड़े हुए हैं, तीन लिस्ट पड़ी हुई है, एक दस ग्यारह, अगला है दो तीन और बीस, अगला है पाँच छः और बारह। तो मैंने बोला एक ना डेटा स्ट्रक्चर बनाओ, एक डेटा स्ट्रक्चर बनाओ जिसमें हर किसी लिस्ट के स्टार्टिंग का एक पॉइंट रख लो, ठीक है। तो मैंने इसको बोला कि यार ये पी टी आर वन है, ये पी टी आर टू है, ये पी टी आर थ्री है, इन इसको इन लिस्ट को दर्शा रही है, ठीक है। टोटल कितने पॉइंटर बन गए, टोटल के पॉइंटर्स बन गए आपके। क्यों के पॉइंटर्स क्यों बने, क्योंकि टोटल के लिस्ट है, राइट। तो आपका जो एरे आपने बनाया है पी टी आर नामक, ये भी के साइज का हो गया, इसके अंदर आपने के पॉइंटर डाल दी कि भाई P T R one, P T R two, ये पी टी आर थ्री, ऐसे करते करते पी टी आर के तक, ठीक है। इस प्रकार आपने इसको सॉल्व, इस प्रकार आपने अब तक ये सोच लिया। तो आपके पास टोटली के पॉइंटर्स आ गए जो कि हर लिस्ट के पहले एलिमेंट को अभी के लिए दर्शा रहे हैं, ठीक है। मैं इसको दर्शा रहा हूँ, मैं इसको दर्शा रहा हूँ, मैं इसको दर्शा रहा हूँ, ठीक है। तो आपने क्या किया, एक मिन और एक मैक्स एलिमेंट बना लिया, ठीक है, इनके पॉइंटर्स के साथ, ठीक है, कि हाँ यार ये मेरा मिनिमम एलिमेंट है इस पॉइंट पे और ये मेरा मैक्सिमम है। स्टार्टिंग में मिन जो है वो कहाँ पर होगा, वन पर होगा, और मैक्स जो है मेरा वो कहाँ पर होगा, वो फाइव पर होगा। बहुत बढ़िया, एक चीज़ हो गई। तो मेरे पास एक रेंज आ गई नहीं, मेरे पास एक रेंज आ गई वन से फाइव की, और मुझे क्या करना है, मुझे स्मॉलेस्ट रेंज निकालनी है, मुझे स्मॉलेस्ट रेंज निकालनी है and at least one element हो हर लिस्ट में, एटलीस्ट वन एलिमेंट हो। क्या मैं ये कह सकता हूँ कि जब मैंने मिन और मैक्स निकाला तो एटलीस्ट वन एलिमेंट वाली कंडीशन मैंने ऑलरेडी सेटिस्फाई कर दी, क्योंकि आपने मिन और मैक्स निकाल लिया इनके एलिमेंट में से, तो आपने एक रेंज बना ली जिसके अंदर सारे के सारे एलिमेंट आ रहे हैं, तो आपने एक कंडीशन ऑलरेडी यहाँ पर सेटिस्फाई कर दी। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे सिर्फ स्मॉलेस्ट रेंज निकालनी है, इसकी चिंता करनी है। स्मॉलेस्ट रेंज कैसे निकलेगी यार, अगर मेरे पास वन और फाइव है, इसको मुझे स्मॉल करना है तो कैसे होगा, या तो मैं ये वाली वैल्यू को बढ़ा दूँ या तो मैं ये वाली वैल्यू को घटा दूँ। इसका मतलब या तो मैं मिनिमम को इंक्रीज कर दूँ या तो मैं मैक्सिमम को डिक्रीज कर दूँ।
है ना? दोबारा समझते हैं क्या बोला मैंने। मैंने बोला कि मेरे पास के लिंक लिस्ट थी, इनको इन सबके स्टार्टिंग पॉइंटर जो है मैंने एक डेटा स्ट्रक्चर के अंदर स्टोर करा लिए। क्यों कराए? क्योंकि मैं चाहता हूँ इन सबको ट्रैक करना। क्यों ट्रैक करना अभी देख लेते हैं। तो जब मैंने इन के पॉइंटर को स्टोर कराया, मैंने मिन और मैक्स वैल्यू निकाली थी इन के के अंदर, तो मिन जो है यहाँ पे वन था और मैक्स वैल्यू यहाँ पे फाइव था। तो मेरे पास एक रेंज आ गई, ठीक है। मुझे करना है, मुझे एक स्मॉलेस्ट रेंज निकालनी है और मुझे उस रेंज के अंदर at least one element from every list होना चाहिए। तो ये तो मुझे देखा ऑलरेडी सेटिस्फाई कर रहा है, क्योंकि मिन और मैक्स जब मैंने निकाला तो ऑलरेडी मैंने एक रेंज बना दी, इसमें सारे के सारे लिस्ट के एलिमेंट लिस्ट करते हूँ, राइट। स्मॉलेस्ट रेंज निकालनी है। स्मॉलेस्ट रेंज कैसे निकलेगी? या तो मैं लेफ्ट वाली वैल्यू यानी मिनिमम वैल्यू को बढ़ा दूँ, या तो मैं राइट वाली वैल्यू यानी मैक्सिमम वैल्यू घटा दूँ, ठीक है। ये दो ऑप्शन है मेरे पास। मैंने बोला कि मैक्स वैल्यू को डिक्रीज कर ही नहीं सकते आप, पॉसिबल ही नहीं है। भैया क्यों नहीं कर सकते? मैंने बोला लिस्ट जो है ना असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्टेड है, लिस्ट जो है असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्टेड है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्टेड है, तो ये तो आप कर ही नहीं सकते। ये पॉसिबल है दोस्त, मिनिमम वैल्यू को इंक्रीज कर सकते हो, तो ये एक ऑप्शन है हमारे पास, क्योंकि लिस्ट असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्टेड है। तो मैंने क्या बोला, मैंने ये बोला कि जो भी आपकी मिनिमम वैल्यू है ना उसको इंक्रीज करना है मुझे। ये बोला ना मैंने आपको, जो भी आपकी मिनिमम वैल्यू उसको इंक्रीज करना है। मिनिमम वैल्यू क्या है यहाँ पे? मिनिमम वैल्यू वन है, इसको मुझे इंक्रीज करना है। तो मैंने क्या बोला, ठीक है वन से उठ के अब मैं आ गया टेन पे, ठीक है। तो आपकी मिनिमम वैल्यू जो है वो क्या हो गई, अब आपकी मिनिमम वैल्यू जो है वो क्या हो गई, अब आपकी मिनिमम वैल्यू जो है वो टेन हो गई। अब आपकी मिनिमम वैल्यू जो है वो क्या हो गई, मैंने बोला तीन एलिमेंट है, टेन है, टू है और फाइव है। मिनिमम वैल्यू क्या हो जाएगी इसके अंदर, मिनिमम वैल्यू टू हो गई यार, और मैक्स वैल्यू क्या हो गई, मैक्स वैल्यू टेन हो गई यार। यहाँ पे क्या रेंज बन गई, टू से टेन हो गई। इनका डिफरेंस चेक कर लो, देख लो स्मॉलेस्ट है कि नहीं है, अगर स्मॉलेस्ट है तो स्टोर कर लो, ठीक है। यही सेम चीज़ करनी है, फिर दोबारा मिनिमम को इंक्रीज करेंगे। मिनिमम क्या है टू, टू से आके हम टू से आगे बढ़ के हम तीन पे आ गए, तो क्या हो गया तीन, दस और पाँच। मिनिमम वैल्यू क्या हो गई, थ्री हो गई, मैक्स वैल्यू क्या हो गई टेन हो गई, रेंज क्या हो गई तीन से लेके दस, डिफरेंस क्या आ गया सात। डिफरेंस चेक करो, अगर स्मॉलेस्ट है तो स्टोर कर लो आंसर में, ठीक है। इसके बाद अगर मान लो दोबारा मेरा आगे बढ़ने का मन है तो मिनिमम वैल्यू क्या है तीन, तीन से आगे बढ़ना है, तीन से आगे बढ़ के बीस पे आ गया, तो ये हो गया बीस, और यहाँ पे कहाँ पे है दस पे है, और यहाँ पाँच पे है अभी तक, दस और पाँच। मेरी मिनिमम वैल्यू क्या हो गई, मिनिमम वैल्यू पाँच हो गई, मैक्स वैल्यू क्या हो गई, मैक्स वैल्यू बीस हो गई, रेंज क्या बन गई, रेंज आ गई पाँच से लेके बीस, डिफरेंस चेक कर लो, और अगर स्मॉलेस्ट है तो आंसर को अपडेट कर दो, राइट। फिर मैंने देखा आगे बढ़ते हैं यार, आगे बढ़ते हैं, पाँच से आगे बढ़ना पड़ेगा, पाँच से आगे बढ़ के छः पे आ गए। मैंने बोला ये हो गया छः, ये हो गया दस और ये हो गया बीस, ठीक है। तो ये रेंज बन गई छः से लेके बीस, मिनिमम मैक्सिमम हो गया। फिर सेम मैंने प्रोसेस यही वाला दोबारा फॉलो कर लिया। फिर मैं मिनिमम को आगे बढ़ाता हूँ, मिनिमम क्या है छः, छः से आगे बढ़ के हम आगे बारह पे, क्या आंसर आ गया बारह, दस और बीस। तो यहाँ पे मिनिमम वैल्यू क्या हो गई? दस, मैक्स हो गई बीस, रेंज दोबारा वही तीन स्टेप फॉलो करो, डिफरेंस स्मॉलेस्ट है तो अपडेट कर दो, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, टेन था आपका मिनिमम, उससे आगे बढ़ के अब आगे इलेवन पे, तो अब क्या हो गया इलेवन, ये था ट्वेल्व, ये था बीस। तो मिनिमम वैल्यू आपकी यहाँ पे क्या आ गई, मिनिमम वैल्यू इलेवन आ गई और मैक्स आ गई ट्वेंटी, ठीक है। इसमें फिर दोबारा वो तीन स्टेप चेक करो, डिफरेंस निकालो, स्मॉलेस्ट है तो अपडेट कर दो। फिर हम देखा कि मिनिमम जो इलेवन था, इलेवन से आगे बढ़ना पड़ेगा, इलेवन से आगे बढ़ के लिस्ट खत्म हो गई। जैसे ही आपकी लिस्ट खत्म हो जाए आपकी प्रोसेसिंग भी खत्म हो जानी चाहिए, खत्म खत्म, डन। आंसर यहाँ पे सबके आपको निकल रहे होंगे यार। यहाँ पे आपका डिफरेंस आया था एक, यहाँ पर डिफरेंस चार आया था, यहाँ पर डिफरेंस आठ आया, यहाँ पर डिफरेंस सात आया, यहाँ पर डिफरेंस पंद्रह आया, ठीक है, यहाँ पर डिफरेंस चौदह आया, यहाँ पर डिफरेंस दस आया, यहाँ पर डिफरेंस नौ आया। सबसे कम आ कहाँ आ रहा है, सबसे कम यहाँ पे आ रहा है, राइट। तो यही मेरा आंसर हो गया, क्योंकि यहाँ डिफरेंस सबसे कम था, ये स्मॉलेस्ट रेंज है। सिंपल है, सिंपल सोल्यूशन है ना। मैंने बेसिकली क्या किया, मैंने शुरुआत करी एक के साइज का डेटा स्ट्रक्चर बना के, जहाँ पे मैं हर लिस्ट का स्टार्टिंग पॉइंटर डाल रहा हूँ, हर लिस्ट का स्टार्टिंग पॉइंटर डाल रहा हूँ, ठीक है। वो करता करते मैंने उस लिस्ट में उन उन के पॉइंटर से मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू भी निकाल ली थी। अब बस मैं क्या करता जा रहा हूँ, बस मैं स्मॉलेस्ट रेंज अपडेट करता जा रहा हूँ कि चलो अब ये आ गया, एक बार इससे आंसर अपडेट कर लो, कर लिया, ठीक है, अब मिनिमम वैल्यू को आगे बढ़ा दो, आगे बढ़ा दिया, आंसर अपडेट कर लो, फिर मैं को आगे बढ़ा दो, आगे बढ़ा लिया, चलो आंसर अपडेट कर लो, फिर मिनिमम वैल्यू को आगे बढ़ा दो, फिर आंसर अपडेट कर लो, ठीक है। इस प्रकार मैं चलता जा रहा हूँ। कॉम्प्लेक्सिटी वाइज अगर देखें, कोड वाइज तो बहुत सिंपल कोड इसका होगा यार। पहला लूप आपका चलने वाला है, तो पहला लूप आपका चलने वाला है, हर एलिमेंट पे चल सकता है ये, हर एलिमेंट के लिए चल सकता है, क्योंकि एंटायर लिस्ट ट्रैवर्स मान लो आपकी हुई नहीं जब तक आपका लूप चलता ही रहेगा, है ना। तो मैंने बोला ठीक है। फिर आप यहाँ पर मिनिमम वैल्यू भी निकाल रहे होगे अंदर और मैक्स वैल्यू भी निकाल रहे होगे, किस में से निकलेगी, आसान है तो, है ना, आपके के साइज वाले एरे में से। आपने बोला तो ऑफ के में मैं कर लूँगा यार। तो आपके एंटायर कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो गई, N star K star K, that is O of N star K square, right. Space complexity क्या हो गई, हमने ऑफ के स्पेस यूज़ किया हुआ यहाँ पे, इस वाले कहाँ गया, इस वाले डेटा स्ट्रक्चर में, राइट। तो इस प्रकार हमने ये क्वेश्चन सॉल्व किया है। यहाँ पे N into K square answer है कॉम्प्लेक्सिटी, और पिछले सोल्यूशन में एन स्क्वायर के स्क्वायर था, ठीक है। तो हमने थोड़ा ऑप्टिमाइज थोड़ा सा किया है, बट अभी कोई ऐसा खास चमत्कारी सोल्यूशन में नहीं लिखा है। अब हम बात कर लेते हैं अप्रोच नंबर थ्री के बारे में, जहाँ पे और क्लैरिटी मिलनी शुरू होगी, ठीक है। हमने अभी देखा यार कि कहाँ पर कॉम्प्लेक्सिटी खा रहे हैं हम फालतू में। हमने देखा कि यार हमारी कॉम्प्लेक्सिटी जो है वो बेसिकली मिन मैक्स निकालने में एक्स्ट्रा ओके लग रही है, मिन मैक्स निकालने में एक्स्ट्रा ओके लग रही है। और अगर मैं यहाँ पर heaps को इंक्लूड कर दूँ तो मुझे ये पता है कि भाई मैं इस पूरे ओके को ना लॉग के में चेंज कर दूंगा भैया, पर मिन मिन मैक्स तो ओ वन में निकल जाता है ना। मैंने कहा बिल्कुल सही पकड़े हैं, बट हम अगर के साइज़ का हीप बनाएंगे, उसमें नया एलिमेंट इंसर्ट करेंगे तो वो तो लॉग के खाएगा ना। तो जो नया एलिमेंट इंसर्ट मैं कर रहा हूँ ना वो लॉग के खा रहा है, लॉगरिथमिक की बात कर रहा हूँ, लॉग के, ओ ऑफ लॉग के, और मिनिमम एक्सट्रैक्ट करना वो तो ओ वन में ही हो रहा है। तो इन शॉर्ट मेरी कॉम्प्लेक्सिटी यहाँ पे इस पार्ट की ऑल लॉग के हो सकती है, ठीक है भैया, समझाओ कैसे करना है। मैंने बोला चलो। तो अगला सोल्यूशन जो है वो हीप से करने वाले हैं यार, हीप का इंक्लूड, हीप का यूज़ अब हम करने वाले हैं, ठीक है।
तो मैंने बोला सोचते हैं, तो मैंने बोला सोचते हैं किस प्रकार करना है, तो मैंने बोला सोचते हैं किस प्रकार करना है, और चलो लिखते हैं। मैंने बोला मेरे पास तीन लिस्ट पड़ी हुई है, एक दस ग्यारह, दो तीन बीस, और यहाँ पर पाँच छः बारह, ये तीन लिस्ट मेरे पास पड़ी हुई है इनपुट में। अब मैं क्या करूँगा, एल्गो क्या कहती है मेरी, रिश्ता क्या कहलाता है, तो एल्गो ये कहती है कि दोस्त एक ना हीप बनाओ के साइज का, बहुत बढ़िया। और भैया कौन सा हीप बनाए, मिनी हीप या मैक्स हीप? मैंने बोला अभी ऊपर वाला सोल्यूशन को देख के क्या पता लग रहा है, मिनी हीप, हाँ बिल्कुल सही। तो एक मिनी हीप बनाओ, एक मिनी हीप बनाओ, कितने साइज का, के साइज का, उसमें हर लिस्ट का स्टार्टिंग एलिमेंट डाल दो, हर लिस्ट का स्टार्टिंग एलिमेंट डाल दो, ठीक है। तो आपने क्या किया, ये वाला एलिमेंट, ये वाला एलिमेंट और ये वाला एलिमेंट आपने हीप में डाल दिया। जब आप ये डाल रहे थे तो मेक श्योर डालते हुए आपने मैक्स वाला एलिमेंट ट्रैक किया। इन शॉर्ट आपने दो एलिमेंट यहाँ बनाए थे ऊपर, मिन एंड मैक्स, ठीक है। तो आपने मैक्स एलिमेंट भी ट्रैक किया हुआ है, उसको अपडेट करते जा रहे हो आप, ठीक है। तो आपके पास यहाँ तक स्टेप नंबर टू तक जो है, आ, आपने आपके पास मिनिमम एलिमेंट पड़ा हुआ है हीप के टॉप पे, आपके पास मैक्सिमम एलिमेंट पड़ा हुआ है, आपने ट्रैक किया था ऑलरेडी जो आप इसमें एलिमेंट्स इंसर्ट कर रहे होंगे इसके साइज हीप में। तो मिन पड़ा है, मैक्स पड़ा है और एक हीप बन चुका है, तीन चीज़ें हो चुकी हैं। आगे बढ़ते हैं। मैंने बोला बहुत आसान गेम है, मुझे इतना पता है मुझे रुकना कब होता है, मुझे तब रुकना है जब कोई भी एक लिंक लिस्ट या कोई भी एक sorted list जो है वो एग्जॉस्ट हो जाए, खत्म हो जाए, ठीक है। ये रुकने वाली कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट थी, ये मुझे पता लग गई है। अब मैंने बोला कि मुझे निकालनी तो अंदर रेंज ही है, है ना, तो मेरे पास एक आंसर होना चाहिए यार, मेरे पास एक आंसर होना चाहिए। लेट से मैंने बोला कि मेरे पास एक आंसर का स्टार्ट पड़ा हुआ है और मेरे पास एक आंसर का एंड पड़ा हुआ है। रेंज तो इससे निकलेगी ना यार, range is equals to answer का एंड माइनस आंसर का स्टार्ट, ऐसा कुछ निकलेगा ना, ऐसा कुछ होता है। तो मेरे पास ये आंसर वाले वेरिएबल्स दो पड़े हुए हैं। अब मैंने क्या बोला, अब मैंने क्या बोला कि दो शुरू हो जाओ, जब तक आपका हीप एम्प्टी नहीं होता, जब तक आपका हीप एम्प्टी नहीं होता तब तक लग जाओ काम पे। चलो सबसे पहले क्या करूंगा, सबसे पहले क्या करूंगा, टॉप एलिमेंट निकाल लो यार, टॉप एलिमेंट आप निकाल लो और उसको मिन में अपडेट कर दो कि मिन में से आपने पी क्यू डॉट टॉप का एलिमेंट निकाल लिया। कोड नहीं लिख रहा हूँ, सूडो कोड है, ठीक है, सही नहीं जो लिखूंगा वो सिंटैक्स वाइज भी हो सकता है गलत हो और लॉजिक वाइज बिल्कुल सही होगा, ठीक है। तो इसको कोड मत समझना, सूडो कोड समझना। तो आपने ये टॉप का एलिमेंट निकाल लिया, टॉप का निकाल लिया, उसको पॉप भी कर लो यार। चलो पहला काम हो गया, मिनिमम एलिमेंट आपका अपडेट हो गया, बहुत बढ़िया। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। हमने क्या बोला, इसके बाद क्या करना है, एक तो रेंज अपडेट करनी होती है और मैक्स अपडेट करना होता है, ठीक है, इतना हो गया। अब मैंने बस अपना रेंज अपडेट कर लिया यार, मैंने बस सिंपल चेक किया कि यार जो अब आपकी रेंज आ रही है, जो अब आपका मैक्स माइनस मिनी आ रहा है, क्या वो छोटा है आपके आंसर वाले से, answer end minus answer start.
आंसर स्टार्ट ये है आपकी रेंज ये है आपकी रेंज अगर ये छोट जो आपकी मैक्सिमम की रेंज आ रही है वो छोटी है तो अपडेट कर दो आंसर को। ठीक है, एक तो ये कंडीशन आपने लगा ली आंसर अपडेशन के लिए। आंसर अपडेशन के लिए। फिर आपको मैक्स वाला वैल्यू भी तो अपडेट करनी है ना मैक्स अपडेशन जो करनी है। हीप के अंदर कुछ डालना भी तो है ना पुश भी तो करना है, क्या पुश करोगे? मैंने बोला जो भी एलिमेंट आपका टॉप पे पड़ा था, कौन सा पड़ा था इस केस में? वन पड़ा था। तो उसके आगे वाला एलिमेंट पुश करना पड़ेगा ना यहाँ पे हमने देखा था ऊपर वाले सोल्यूशन में कि हम मिन को इंक्रीज करते हैं। तो आगे वाला एलिमेंट यानी टेन में डालना चाहता हूँ, ठीक है। ठीक है तो मैक्स अपडेट करने के लिए पहले मुझे चेक करना पड़ेगा वहाँ पे कोई वेरिएबल एग्जिस्ट भी करता है कि नहीं करता। मान लो कि लिस्ट खत्म हो गई हो तो मैंने सिंपल चेक किया कि आप वन के बाद कोई एलिमेंट है, ठीक है तो मैंने साइज से कंपेयर कर लिया होगा बेसिकली तो मैंने बोला कि यार मिनी के अंदर ना आपका एक साइज़ पड़ा होगा, ये जो मतलब यहाँ पे टॉप में तीन चीज़ें पड़ी होगी बेसिकली एक तो आपका एलिमेंट जो भी उसका डेटा पड़ा हुआ है, इसके बाद आपका एक रो पड़ा होगा, उसके बाद आपका एक कॉलम पड़ा होगा। रो कॉलम क्या है भैया? अगर आप इनपुट में ध्यान से देखेंगे तो आपको डेटा इस प्रकार इनपुट में दिया हुआ है यार, कि ये आपका पहली ये लिस्ट है, दूसरी लिस्ट है, तीसरी लिस्ट है। तो इसमें कोई भी नंबर मुझे आइडेंटिफाई करना तो उसका आई और जे इंडेक्स मेरे पास होना चाहिए ना, वही रो कॉलम कह रहा हूँ मैं, तीन चीज़ आकर पड़ी हुई है। तो आपने सिंपल चेक किया यहाँ पे कि यार जो मिनी का कॉलम है, मिन का जो कॉलम है आ, क्या वो साइज से छोटा है? और अगर साइज से छोटा है तो ठीक है, तो, तो यानी नेक्स्ट एलिमेंट एग्जिस्ट करता है। इसका मतलब क्या है कि नेक्स्ट एलिमेंट एग्जिस्ट करता है, एग्जिस्ट करता है, बहुत बढ़िया। अब मैक्स को अपडेट कर दो, मैक्स कैसे अपडेट होगा? Max is equals to max of max, इसके आ, आपका दिमाग कंफ्यूज ना हो, उसका नाम मैक्सी रख देता हूँ अभी के लिए, कि हमने इसको इस प्रकार लिख दिया कि maxi is equals to maximum of maxi comma जो भी अगला एलिमेंट, अगला एलिमेंट कैसे निकलेगा? सिंपल है यार, आपका जो भी एरे है उसके अंदर आपने एक आईथ वैल्यू देनी है और एक जेथ वैल्यू देनी है। रो रिमेन सेम, क्योंकि सेम रो से मैं सेम ही रो पे हूँ, वन स्टेप टेन पे गया तो सेम ही रो पे हूँ। जो भी रो की वैल्यू होगी तो मैंने यहाँ पे लिख दिया मिनी डॉट रो, वो आपने यहाँ पे लिख दिया। और कॉलम को मुझे इंक्रीमेंट करना पड़ेगा तो मैंने बोला mini dot column plus one, खत्म। इस प्रकार आपने मैक्स को अपडेट कर लिया। और आपने हीप में कुछ पुश भी करना था तो आपने हीप में डाल दिया पी क्यू डॉट पुश, एक नया नोड, तीन एलिमेंट इसमें डालने पड़ेंगे ना आपको, एक तो एलिमेंट और रो और कॉलम। तो एलिमेंट क्या होगा, तो आपने एक नई नोड बना के डाल दी यहाँ पे, वो उसमें तीन डेटा आएंगे, एक दो तीन, इस प्रकार। तो एलिमेंट क्या होगा, एलिमेंट सिंपल है यार, यही ये एक नया एलिमेंट जो है ये डाल दोगे आप यहाँ पर। रो क्या होगी, मैंने बोला मिनी की row, mini row, column plus one, same ये उठा के यहाँ पर डाल दोगे आप। तो आपने पुश भी कर दिया। इसका एल्स पार्ट, एल्स पार्ट क्या कहता है कि इसमें ये बोलता है नेक्स्ट एलिमेंट एग्जिस्ट करता है, एल्स पार्ट बोलता है एग्जिस्ट नहीं करता। तो सिंपल बाहर आ जाओ, ब्रेक कर दो, खत्म। ठीक है, बाहर आ गए, यहाँ से रिटर्न कर दो यार, रिटर्न आंसर, खत्म। थोड़ा बहुत समझ में आएगा, बाकी कोड करते हुए आ जाएगा। तो हमने बेसिकली क्या बोला, हमने बोला कि मैं सिंपल सा एक मिन हीप बनाऊंगा, स्टार्टिंग के के वैल्यूज उसके अंदर इंसर्ट कर दूंगा और उसमें मिन और मैक्स का ट्रैक रख लूंगा। बहुत बढ़िया। अब मैं क्या करूंगा, जब तक मेरा हीप एम्प्टी नहीं होता या फिर मेरी कोई लिस्ट ब्रेक नहीं होती तब तक मैं चलता जाऊंगा। तो क्या काम करूंगा, एक तो रेंज जो है उसको अपडेट करता रहूंगा, मैक्स वैल्यू को अपडेट करता रहूंगा, और मिन तो खैर मैं टॉप से निकाल ही रहा हूँ।
राइट। तो इसको फटाफट एक बार कोड कर लेते हैं और देखते हैं किस प्रकार ये कोड होने वाला है। तो फटाफट लिख लेते हैं इस चीज़ को। चलो, हमने बोला सबसे पहले मुझे करना है, सबसे पहले मुझे एक मिन और मैक्स वैल्यू बनानी है। तो मैंने बोला int mini is equals to int max comma maxi is equals to int min. चलो ये काम कर दिया। फिर हमें एक मिन हीप बनाना है यार, प्रायोरिटी क्यू। मिन हीप बनाने का तो तरीका आपको पता ही है। इसमें मैंने पहले एक नोड बनानी पड़ेगी, इसमें तीन डेटा मैं स्टोर करना चाहता हूँ। मैंने क्लास बनाई नोड और उसके अंदर मैंने वो तीन डेटा डाल दिए। पहला मैंने बोला डेटा, दूसरा मैंने बोला रो और तीसरा मैंने बोला कॉलम। ठीक है, उसके बाद मैंने यहाँ पे से कंस्ट्रक्टर बना दिया node int d comma int r comma int c। अच्छे नाम यूज़ करना, मेरी तरह ये ए बी सी डी मत यूज़ कर लेना। ठीक है, data is equals to d, row is equals to r और column is equals to c। चलो इतना हो गया, आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ मुझे लिखना पड़ेगा नोड, मैंने ही बनाना तो वेक्टर ऑफ नोड, और मैंने यहाँ पर लिख दिया ग्रेटर ऑफ नोड, या फिर मैं ग्रेटर नहीं लिखूंगा, मेरा कस्टम ऑब्जेक्ट है तो अपना खुद का कंपैरेटर बना लेता हूँ, जैसे हमने लास्ट वीडियो में देखा था। इसका नाम रख दिया मैंने मिन हीप। ठीक है, अपना कंपैरेटर बना लेते हैं फटाफट। मैंने बोला क्लास कंपेयर, यहाँ पे मुझे अपना ऑपरेटर वाला मेथड करना पड़ेगा, बूल ऑपरेटर, इसके अंदर एक तो नोड ए आ सकती है और नोड बी आ सकती है। मुझे रिटर्न करना है ए का जो डेटा है इज ग्रेटर देन बी का जो डेटा है। चलो खत्म, इस प्रकार। ठीक है, इसको चलो नोड स्टार कर देते हैं, जैसे मैं पुराने क्वेश्चन में किया, ताकि आपको बिल्कुल भी कोई ऐसे अजीब सा ना लगे कि यार कभी कुछ कर देता है या आदमी कभी कुछ कर देता है। ठीक है, तो हमने इन सबको नोड स्टार कर दिया। आगे बढ़ जाते हैं। ठीक है, तो इतना काम हमने कर लिया। हमने बोला इसके बाद क्या करना है, मुझे स्टार्टिंग के जो के एलिमेंट है, for int I is equal to zero, I less than k, I plus plus, इसमें इसमें क्या करना है, मुझे हर किसी लिस्ट का स्टार्टिंग एलिमेंट को हीप में डालना है। तो मैंने सिंपल सी एक चीज़ करी, मैंने बोला int element is equals to, element कैसे निकलेगा, एरे का नाम है ए, कौन सी रो, मैंने बोला आईथ रो, कौन सा एलिमेंट है, मैंने बोला जीरोथ कॉलम पे जो एलिमेंट पड़ा है वो। ठीक है, तो मेरा एलिमेंट आ गया। अब मुझे करना है इसको मिन हीप में डालते जाना है और साथ ही साथ मैक्स को अपडेट करता जाना है। तो मैंने बोला मैक्स को अपडेट कर लेता हूँ पहले, maxi is equals to max of maxi comma element.
इतना काम हो गया। और मुझे इसको मिनी हीप में पुश करता जाना है, पुश करता जाना है इसको, ठीक है, एलिमेंट को। चलो ये काम भी आपने कर लिया। इसके बाद हम आगे गए, हमने बोला क्या चाहिए, हमें एक आंसर का स्टार्टिंग इंडेक्स और एंडिंग इंडेक्स चाहिए। हमने बोला end start is equal to let's say अभी ये मिनी पे पड़ा हुआ है, और चलो लेट्स से मैंने मिनी की वैल्यू अपडेट कर दी, ठीक है, मतलब मैं रख लेता हूँ, कॉम्प्लेक्सिटी वाइज कुछ फर्क पड़ने वाला, रख लेते हैं। अगर चाहो तो बाहर आके सीधा हीप का टॉप से भी निकाल सकते थे, बट हमने रख लिया ऐसे। स्टार्ट को हमने मिनी के इक्वल रख दिया, एंड को हमने मैक्सी के इक्वल रख दिया। चलो इतना काम हमने कर लिया। अब हम क्या कह रहे हैं कि दोस्त जब तक तेरा हीप एम्प्टी नहीं होता, while not of mini heap dot empty, तब तक चलते जाओ, या फिर तेरी लिंक लिस्ट मान लो कि आगे कुछ बचे ही ना, लिंक लिस्ट एग्जॉस्ट हो जाए, तो उस केस की बात है ना। तो मैंने क्या किया इस केस में सबसे पहले क्या करो बेटा, इसमें एलिमेंट पुश नहीं करना, इसमें एक नई नोड पुश करेंगे हम जिसके अंदर कुछ डेटा पड़ा होगा। वो डेटा क्या होगा, पहला तो एलिमेंट, फिर उसकी रो, रो क्या है आई, फिर उसका कॉलम, कॉलम क्या जीरो, बहुत बढ़िया। फिर हमने क्या बोला, हमने ये बोला दोस्त के मिनिमम वैल्यू निकालो। तो हमने बोला कि दोस्त मिनिमम वैल्यू निकालो, तो mini is equals to mini heap के टॉप पे जो पड़ा हुआ है, मिनी हीप डॉट टॉप पे जो पड़ा है उसका डेटा। बहुत बढ़िया, ठीक है, इतना काम हमने कर दिया। और मैं लेट से इसको टॉप को कहीं स्टोर करा लेता हूँ। लेट से मैंने यहाँ पे बोला कि नोड स्टार टेम्प या टॉप लिख लो, नहीं टेम्प लिख लेते हैं, is equals to mini heap का टॉप, टॉप लिख दिया यहाँ पे मैंने, मिनी हीप को यहाँ पे पॉप कर दिया, हटा दिया, इसकी नीड नहीं है, मैंने ऑलरेडी स्टोर करा लिया डेटा। मिनी में मैंने क्या डाल दिया, मिनी में डाल दिया मैंने टेम्प का डेटा। बहुत बढ़िया, तो मिनी यहाँ पे अपडेट हो चुका है, मिनी यहाँ पे अपडेट हो चुका है। अब मैंने अपना रेंज अपडेट कर, करने के चलते हैं। तो मैंने बोला if maxi, if maxi, if maxi minus mini is less than end minus start, तो भैया फटाफट ऐसा करो, तो फटाफट ऐसे करो, इनको अपडेट कर दो कि start is equals to mini कर दिया और एंड को हमने, और एंड को हमने मैक्सी कर दिया। बहुत बढ़िया, ये काम कर दिया पहले तो। फिर हमने चेक किया कि क्या इस लिस्ट का अगला एलिमेंट एग्जिस्ट करता है, क्या मिनिमम एलिमेंट वाली लिस्ट का अगला एलिमेंट एग्जिस्ट करता है। तो हम कैसे चेक करेंगे, हमने सिंपल सा लिखा कि यार जो भी मेरा मिनिमम एलिमेंट है, जो भी मेरा मिनिमम एलिमेंट है, temp dot, temp dot column चाहिए मुझे उसका। अगर वो टेम्प का जो कॉलम है, डॉट तो नहीं आएगा, पॉइंटर है ये, टेम्प का जो कॉलम अगर लेस देन एन है, एन यहाँ पे गिवन है इनपुट के अंदर मेरा, अगर लेस देन एन है तो यहाँ पे लिंक लिस्ट का अगला एलिमेंट एग्जिस्ट करता है, करता है तो मैक्स को अपडेट कर दो, maxi is equals to max of maxi comma अगला एलिमेंट कैसे निकलता है, मैंने बोला बहुत सिंपल है यार, बहुत सिंपल है, आपका एरे का नाम है ये, इसमें दो इंडेक्स आएंगे, एक आई और जेथ, रो, रो और कॉलम। रो कैसे निकलेगी, रो सेम होगी यार जो आपकी टेम्प के अंदर आ रही है, टेम्प डॉट रो, और कॉलम टेम्प का कॉलम प्लस वन, इस प्रकार मैक्सी का अपडेट हो गया भाई। इसके बाद मिनी हीप में पुश करना है, मिनी हीप में पुश करना है, मिनिमम पुश कर दिया आपने एक नई नोड बना के। उसमें क्या जाएगा, एक तो ये डेटा जाएगा जो आपने लिखा है यहाँ पे, कॉमा टेम्प की रो सेम रहेगी, कॉमा टेम्प का कॉलम प्लस वन हो जाएगा बस, ठीक है। तो ये काम भी हो गया आपका। इसमें एक चीज़ आपने लगाई एल्स कंडीशन के, मान लो लिस्ट के आगे कुछ एग्जिस्टिंग करता है, लिस्ट एग्जॉस्ट हो चुकी है, तो इसके इसमें ब्रेक कर दूंगा मैं। चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। अब चलते हैं ऊपर, इंट आंसर मुझे इंटीजर रिटर्न करना है, तो मैंने सिंपल बाहर आया और लिखा कि यार देखो बहुत आसान क्वेश्चन दिया तुमने मुझे, तो मुझे रिटर्न करना है। यहाँ पे क्या रिटर्न करना चाहता हूँ मैं, एक बार दिखा देता हूँ आपको। और रिटर्न कैसे करना है, जैसे एग्जांपल में यहाँ पे मैं देखूँ तो यहाँ पे आपका आंसर फाइव कॉमा फाइव आया, तो फाइव कॉमा फाइव के लिए आपका आंसर उन्होंने वन दिया हुआ है, इसके लिए आंसर बनाया तो basically five minus five plus one that is one आ गया। या फिर अगर मान लो थ्री से लेकर नाइन तक होता तो ये आपको आंसर क्या देते, आपको सेवन आंसर देते। कैसे आता, nine minus three plus one that is seven. उसी प्रकार हमारा आंसर रिटर्न हमें करना है end minus start plus one, और मेरा आंसर आ गया। डन है, ये हो गया। अब फटाफट कुछ चीज़ें जो गलत ना कर रहे हो हम। पहली चीज़ हमें क्यू यूज़ करिए, इंपोर्ट करनी पड़ेगी, और आपकी ये लिमिट्स यूज़ करी हुई है, ये भी इंपोर्ट करनी पड़ेगी। तो हमने क्या बोला, hash include limits dot H hash include Q, ठीक है, ये हो गया। वेरीफाई कर लेते हैं, कहीं भी गलती तो नहीं है। क्लास बनाई है, तीन डेटा, ठीक है, कंपेरेटर, ठीक है, क्रिएट कर लिया मिन हीप, सब कुछ ठीक चल रहा है। आई से जीरो, आई कॉमा जीरो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। मिन हीप एम्प्टी नहीं होना चाहिए। टॉप वैल्यू निकाली, रेंज कंपेयर कर ली, मैक्स वैल्यू कंपेयर कर लिया, टॉप ठीक है, यहाँ पे गलती है, इसको प्लस वन करना पड़ेगा क्योंकि हम चाहते हैं ना कि नेक्स्ट एलिमेंट को जो इंडेक्स है वो एन से कम होना चाहिए, ठीक है। अब इसको फटाफट रन कर लेते हैं कि सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। उसने बोला सेमी कॉलन खा गए कहीं पे आप, मैंने बोला लो अभी लगा देता हूँ। रन करते हैं फिर से, चलो चलो चलो, करेक्ट आंसर आ गया। सबमिट करते हैं फटाफट, सबमिट करते हैं फटाफट। चलो चलो चलो, बहुत टाइम लगाते हो, टीयर ही तो नहीं आ जाएगा कहीं? हाँ <laughs> तो बहुत टाइम लग रहा है यार। चलो भैया करेक्ट आंसर आ गया, बहुत बढ़िया। तो इस प्रकार हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है और आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर भी एक बार मैं कमेंट लिखता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। तो यहाँ मैंने बोला ये आपका स्टेप वन था जी, जहाँ पे आप क्रिएट मिनी हीप कर रहे हैं for starting element of each list and tracking mini और मैक्सी की वैल्यू, ठीक है। यहाँ पे अपडेट करना आप इन दोनों को। अगला स्टेप, अगला स्टेप आप क्या कर रहे हो, अगला स्टेप आप क्या कर रहे हो, आप हीप के अंदर आ गए, आपने हीप पूरा क्रिएट कर लिया है, आप यहाँ पर प्रोसेस कर रहे हो रेंजेस को, ठीक है। आपने मिनिमम एलिमेंट निकाल लिया, मिनिमम फेच कर लिया, फिर यहाँ पे आप रेंज को अपडेट कर रहे हो, और यहाँ पे आप चेक करो नेक्स्ट एलिमेंट एग्जिस्ट के नहीं। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑलरेडी हम डिस्कस कर लिए इसकी, ठीक है, तो उसकी चिंता ना करें। ठीक है, ये तो आपको पता ही है क्या लिखना, फिर भी लिख देता हूँ। डन है। तो इस प्रकार हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है और बहुत ही छोटा कोड लिखा है, बहुत प्यारा सा कोड लिखा है, आपको समझ में आ जाना चाहिए, कमेंट्स में डाल दिए अब तो, ठीक है। तो इस प्रकार हमने इसको सॉल्व कर लिया। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ, इसका नाम है median in a stream. Median in a stream, second question, median in a stream. Heaps में हार्ड वाले क्वेश्चन के अंदर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये माना जाता है, ठीक है। क्या कहता है ये क्वेश्चन? कहता है given that integers are read from a data stream, your task is to find the median of the element read so far. तो एक स्ट्रीम आ रही है इंटीजर्स की, ठीक है, और उसमें से आपको बताना है कि एट अ पॉइंट उस स्ट्रीम का मीडियन क्या है। मीडियन तो आपको पता होगा, मीडियन तो आपको पता होगा और बच्चों ने पढ़ रखा होगा। अगर सॉर्टेड ऑर्डर में एलिमेंट पड़े हुए हैं तो उसमें जो एलिमेंट बीच में आता है वो आपका मीडियन होता है। अगर ऑड नंबर है तो राइट साइड में और लेफ्ट साइड में सेम नंबर ऑफ एलिमेंट होंगे मीडियन के। अगर इवन नंबर है तो एक का डिफरेंस हो सकता है, है ना। ये बचपन में पढ़ा होगा आपने, यहाँ लिखा भी हुआ है median is the middle value of an ordered integer list. If the size of the list is even there is no middle value, so the median is the average होती है, है ना। अगर इवन होता तो मीडियन आपका एवरेज होता है। तो ये हम पढ़, पता है, बचपन में पढ़ रखा है, नाइन्थ, नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा शायद हमने ये। तो जैसे इस केस में टू थ्री फोर वाले केस में तो मीडियन मुझे दिख रहा है साफ साफ, टू थ्री फोर में तो बीच वाला एलिमेंट ये है, ये हो गया मीडियन भाई आपका। बट अगर मान लो ये टू थ्री फोर फाइव होता तो ये बीच की दो वैल्यूज़ का जो एवरेज आएगा ना थ्री पॉइंट फाइव, वो आपका मीडियन होगा। या फिर मैं कहूँ अगर ये इंटीजर में होगा तो ये आपका वापस थ्री ही बन जाएगा, है ना। तो इस प्रकार ये क्वेश्चन हमें सॉल्व करना है। क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, ऐसी बहुत बड़ी चीज़ नहीं है कि आपको एक स्ट्रीम दी हुई है, कुछ इंटीजर्स दिए हैं ये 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 ये, और इनका मुझे भैया मीडियन बता दो। ये स्ट्रीम हद से या तो इवन हो जाएगी या तो ये ऑड हो जाएगी, और तो कुछ हो नहीं सकता अलग, है ना। सिंपल चीज़ है, समझ में आ रही है। स्ट्रीम भैया आपकी रैंडम ऑर्डर में आ रही है, रैंडम ऑर्डर, कोई सॉर्टेड ऑर्डर में नहीं आ रही है। तो यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग लगेगा अभी हमें। तो ये जो भी हम बता रहे हैं वो सॉर्टेड ऑर्डर में है ना, सॉर्टेड के अंदर मीडियन निकालना आता है हमें, सॉर्टेड के अंदर मीडियन निकालना आता है हमें, बट हमें कोई रैंडम ऑर्डर में आ रही हो भैया five three one two eight six seven, अब निकालो मीडियन, हम तो डर गए। <laughs> ठीक है, तो अब समझते हैं किस प्रकार इसको सॉल्व करना है। मेरी पहली अप्रोच डिस्कस करते हैं जो हमारे दिमाग में सबसे पहले आएगी कि भैया सॉर्टेड नहीं है तो सॉर्टेड कर लो ना, अगर सॉर्टेड नहीं है तो सॉर्टेड कर लो, क्यों टेंशन ले रहे हो। मैंने बोला बिल्कुल ठीक है, पर सॉर्ट करने के लिए तो मेरे पास बहुत सारे एल्गोरिथम्स हैं। मेरे पास बबल सॉर्ट है, इंसर्शन सॉर्ट है, सिलेक्शन सॉर्ट है, क्विक सॉर्ट है, मर्ज सॉर्ट है, हीप सॉर्ट है। कौन सी वाले लगाऊं? छः आ गई मुझे तो, अब छः एल्गोरिथम्स आ गई मेरे को।
ये रनिंग स्ट्रीम है दोस्त, ये रनिंग स्ट्रीम है। तो हो सकता है कि आपने इतने का निकाल लिया और बाद में एक और नंबर आ गया ट्वेल्व, अब बताओ, बाद में एक और नंबर आ गया फिफ्टीन, अब बताओ, रनिंग स्ट्रीम है दोस्त। तो मैंने बोला रनिंग स्ट्रीम है, इसका क्या मतलब है कि मैं कोई ऐसी एल्गोरिदम लगाऊं जिसमें अगर कोई नया डेटा भी आ जाए ना, जिसमें अगर कोई नया डेटा भी आ जाए तो मेरी सॉर्टिंग एल्गोरिदम पे उतना कोई फर्क ना पड़े, वो दोबारा जो पहले से मैंने प्रोसेस कर रखा है वो प्रोसेस ना करना पड़े। समझ में आई बात? मैंने ये बोला कि आपने लेट से इसका आंसर निकाल लिया, चलो अगर कोई नया डेटा ट्वेल्व आ जाता है तो आपको इसको, मतलब ऐसा नहीं है कि इसको लेके फिर दोबारा पूरा दिमाग लगाना पड़े, ना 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 ना, ऐसा नहीं करना। एल्गोरिदम ऐसी हो कि पुराने वाला पार्ट का डेटा ऑलरेडी निकाल रखा है, नए वाले पार्ट में थोड़े बहुत चेंज करके निकाल लेता हूँ। तो मैंने क्या बोला, यहाँ पे आपके पास एक पोटेंशियल ऑप्शन है इंसर्शन सॉर्ट। इंसर्शन सॉर्ट याद है ना? मान लो मेरे पास ताश के चार पाँच छः पत्ते पड़े हुए, चार पाँच छः पत्ते पड़े हुए, तो मैं क्या करता हूँ, ठीक है, तो मान लो मैंने स्टार्टिंग के जो पाँच पत्ते थे सॉर्ट कर लिए, कर लिए। हमारे पास एक नया पत्ता है, सिक्स्थ पत्ता, ठीक है, पत्ता मतलब कार्ड। तो मैं क्या करूँगा, उसको उठाता हूँ और ऐसे करके अरे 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 दोस्त, अरे दोस्त, अरे दोस्त, लेते सही जगह ये, ये लेते इस जगह, सही जगह पे उसको डाल दिया। और फिर मीडियन निकालना कितना ही बड़ा काम है, इवन है तो दो का एवरेज निकाल के दो, ऑड है तो एरे के अंदर तो सिंपल है ना, ओ वन में निकाल लोगे। तो इंसर्शन सॉर्ट मेरे लिए एक अच्छी एल्गोरिदम है जहाँ पे मेरे पुराने वाले डेटा में उतना चेंजेस नहीं करना पड़ेगा, राइट। तो इंसर्शन सॉर्ट मुझे पता है कॉम्प्लेक्सिटी इसकी वर्स्ट केस क्या होती है, आंसर होती है। मेरे पास एक डेटा पड़ा हुआ था कि भैया five three one seven nine six ऐसा पड़ा हुआ था, मैंने लगाया इंसर्शन सॉर्ट, ले बेटा इंसर्शन सॉर्ट लगा दिया, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, सोल्यूशन आंसर हो गई। फिर मीडियन निकाल के दे दिया, मीडियन निकालना कितना ही मुश्किल है यार, सिंपल है, ऑड है तो भैया मैं क्या करूँगा, मिडल वाला एलिमेंट निकाल के दे दूंगा। मिडल वाला एलिमेंट कैसे निकाल के दोगे भैया, मैंने बोला लेट से इसका साइज एन है, ठीक है, और ये तो इवन है, चलो यहाँ पे एट और डाल देता हूँ। लेट से इसका साइज एन है, एन इक्वल टू सेवन दिया हुआ है, मुझे कौन सा एलिमेंट चाहिए, मुझे ये चाहिए, इसका इंडेक्स क्या है, थ्री है, सिंपल। मैं क्या कर रहा हूँ, इस एरे का एन बाई टू कर रहा हूँ दोस्त, ले हो गया खत्म। अगर मान लो मीडियन जो है, ये जो एरे था वो इवन होता तो क्या होता, लेट से एट एग्जिस्ट नहीं करता, एन की वैल्यू क्या है, सिक्स है, तो इस केस में क्या करता मैं, मुझे एक तो ये वाला एलिमेंट भी चाहिए, दो दो इंडेक्स वाला है ना, एक दो वाला चाहिए, एक तीन वाला चाहिए। तो मैंने क्या बोला, दो वाला कैसे निकलेगा, तो मैंने बोला N minus one by two, ये लो, एक एरे ये नहीं, N minus one by two निकाला, एक एन बाई टू निकाला, इनके एवरेज ले ली, दोनों को डिवाइड बाई टू कर दिया, मेरा आंसर आ गया, सिंपल। कितना आसान है ना इंसर्शन सॉर्ट के हिसाब से। मैंने सॉर्ट कर लिया आंसर कॉम्प्लेक्सिटी के अंदर, और फिर मैंने ये मैंने पढ़ा दिया ऑलरेडी आपको, आपको पता होगा, ये एक डेडिकेटेड बीस तीस मिनट का लेक्चर आपको दिया था इसके ऊपर, ठीक है, देख सकते हो आप। तो एन स्क्वायर आपने यहाँ से निकाल लिया, मीडियन आपने निकाल लिया, ऑड में सिंपल ये कर दूंगा, इवन में सिंपल ये कर दूंगा। लॉजिक समझ रहे हो ना आप, लॉजिक समझना चाहिए, वो इंपॉर्टेंट है। अगर मान लो भैया कोई नया एलिमेंट आ जाए, मैंने बोला चलो ठीक है, इतने पार्ट को आपने सॉर्ट कर लिया कि भैया one three five six seven nine, ये छः एलिमेंट को तो आपने सॉर्ट कर रखा है इंसर्शन सॉर्ट से, है ना। अब मान लो आपका आ जाए फोर आ जाए, चलो, तो मैंने बोला कितनी ही मुश्किल चीज़ है दोस्त, आप बाइनरी सर्च लगा लो, बाइनरी सर्च के इसका सही इंडेक्स निकाल लो, राइट इंडेक्स निकाल लो, निकल गया लॉग एन में।
निकल गया। अब इसको इंसर्ट कर दो यहाँ पे, पर इंसर्ट करना एरे में बड़ा यार, बड़ा टाइम कंज्यूमिंग टास्क है, क्योंकि ये आप, आपको आगे के सारे के सारे एलिमेंट आगे शिफ्ट करने पड़ेंगे। तो अब आपको इन शॉर्ट ये फ़ायदा तो कुछ हुआ नहीं Binary लगाने का, ऑफ एन में आपका ये हो गया। तो जब भी कोई नया एलिमेंट आएगा तो उसके लिए आप ऑफ एन लगाने वाले हो उसकी सही जगह आप उसको डालने के लिए, और फिर उसका मीडियन निकालना तो खैर ओ वन का काम है। समझ में आ रही है चीज़ें, पर यार मज़ा नहीं आया। एन स्क्वायर तो शुरू में लगी गई ना, एट द एंड मेरा सोल्यूशन तो एन स्क्वायर वाला ही है ना, ऑफ एन स्क्वायर में सॉल्व कर रहा हूँ इसको। भाई इससे छोटा सोल्यूशन चाहिए मुझे, ये वाला गंदा सोल्यूशन लग रहा है, मज़ा नहीं आ रहा। पर पोटेंशियल सोल्यूशन है, किसी के सामने रखोगे तो उसको पता लगेगा। सोल्यूशन जनरली ये वाला बताते नहीं है लोग, सीधा पहुंच जाते हैं आपके हीप वाले सोल्यूशन पे। तो कहाँ से आए हो हीप पे, पहुंचे कहाँ से हो, रट्टा मार के आए हो, पीछे तो पता हो शुरुआत कहाँ से हुई थी आंसर की। तो वो इंपॉर्टेंट है, आपको पता है कि अच्छा इस प्रकार सॉल्व किया जा सकता है। और यहाँ पे आंसर कॉम्प्लेक्सिटी थी भैया। तो अब मैं जाऊँगा अपने ऑप्टिमाइज सोल्यूशन पे, और वो कैसे निकालना है वो भी देख लेते हैं। मैंने बोला कि चलो हमें क्वेश्चन कहता क्या है, क्वेश्चन तो सिंपल सी ये वाली बात करता ना यार कि आपको मैंने कुछ कुछ डेटा दिया होगा और मुझे क्या करना है, मुझे उसका मीडियन निकाल के देना, आप उसके अंदर कहीं पर एक मीडियन होगा, ठीक है। तो ये एरे जो भी इनपुट दिया हुआ है वो या तो इवन साइज हो सकता है या तो ऑड साइज का हो सकता है। अगर ऑड साइज का है तो मिडल निकालना आसान है, मैं सिंपल जाके बोल दूंगा जो भी एरे है उसका एन बाई टू एलिमेंट जो मीडियन है। या फिर इवन है तो मुझे एवरेज निकालनी पड़ेगी, तो मुझे मैंने बोला एवरेज निकाल दो, किसकी एवरेज निकाल दो, A R R of N minus one by two comma A R R of N by two, ठीक है। मतलब बेसिकली इनको प्लस करके डिवाइड बाई टू कर दो, इतना ही कह रहा हूँ और कुछ नहीं कर रहा है ना। तो गेम बहुत आसान है, गेम बहुत आसान है, करना किस तरीके से है वो समझ लेते हैं बस एक बार, ठीक है। मैंने क्या बोला, मैंने क्या बोला कि यार तीन तरीके की चीज़ एग्जिस्ट कर सकती है यार। मैंने जब बोलता हूँ कि ऑड साइज़ का एरे है, ऑड साइज़ का एरे है तो क्या हो सकता है, और जब मैं बोलता हूँ इवन साइज़ का एरे है तब क्या हो सकता है। मुझे क्या पता है कि मीडियन का जो ये वाला पार्ट होगा, जिसको मैं लेफ्ट पार्ट बोल रहा हूँ, यहाँ पे सारे के सारे एलिमेंट जो हैं वो मीडियन से छोटे होंगे, हाँ है ना, बिल्कुल सही। तो ये वाला पार्ट होगा, इसको मैं राइट पार्ट बोल रहा हूँ, यहाँ पे सारे के सारे एलिमेंट जो हैं वो मीडियन से बड़े होंगे, बिल्कुल सही, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है? तो ध्यान से समझते हैं एक बार, ठीक है। इसको अभी के लिए मान लो कि एक एरे को मैंने सिर्फ दो पार्ट में डिवाइड किया है, एक पार्ट को मैंने लेफ्ट पार्ट बोल दिया और एक पार्ट को मैंने राइट पार्ट बोल दिया, ठीक है। और इनके साइज़ के आधार पर, इनके साइज़ के आधार पर इवन है या ऑड, मैं मीडियन फाइंड आउट करूंगा। और मीडियन फाइंड करना बहुत आसान है, ओ वन में हो जाएगा क्योंकि वो एक मैथमेटिकल फॉर्मूले से निकल रहा है, सिंपल, या तो ये या तो ये। दो पार्ट में तोड़ दिया मैंने इस पार्ट को, दो इस एरे को, लेफ्ट को राइट, ठीक है। ऑड साइज का हो सकता है जब आपका लेफ्ट जो है और आपका राइट जो है उसमें डिफरेंस हो गया, लेफ्ट जो है मतलब से आपका एन माइनस वन साइज का हो गया और राइट जो एन साइज का हो गया, एक केस ही हो सकता है। और लेट से कि लेफ्ट जो है वो एन साइज का हो गया और राइट जो है वो एन माइनस वन साइज का हो गया, इस केस में भी ऑड साइज है। दो केस बन गए, इसको बोल दिया मैंने case zero, case one. Even size का हो सकता है कि यार जब मेरा लेफ्ट जो है वो एन साइज का हो जाए और जब मेरा राइट जो है वो भी एन साइज का हो जाए, तो इस केस में भी यार देखो चीज़ें बहुत आसान है है ना? इसको केस थ्री बोल दिया मैंने। सॉल्व कैसे करना है, ये समझते हैं। आपको बस मैं अभी ज्ञान देता जाता हूँ और फिर एल्गो की तरफ़ चलेंगे। एक यहाँ पे तीन के सामने ऑलरेडी बना लिए, एक, दो, तीन। तो मैं एक फ़ंक्शन होता है, इसका नाम होता है सिग्नम फ़ंक्शन ठीक है, इसके अंदर आप क्या दो वैल्यूज़ देते हो ए कॉमा बी अगर वो दो वैल्यूज़ आपस में इक्वल है तो ये आपको आंसर में ज़ीरो देता है। अगर ए ग्रेटर देन बी है तो ये आपको आंसर में वन देता है। और ए लेस देन बी है तो आपको आंसर में ये माइनस वन देता है। इसका हम यूटिलाइजेशन करने वाले हैं पूरा का पूरा। कैसे? अभी समझ में आ जाएगा। मैंने क्या बोला? मैंने क्या बोला गेम बहुत आसान है। मैं क्या करता हूँ लेट से एल्गो वाइज अगर मैं लिखना चाहूँ तो मैंने बोला कि यार सबसे पहले मैं एक लूप चला दूँगा ज़ीरो से लेकर एन तक। ठीक है? इसके अंदर क्या करना चाहता हूँ? मेरे पास जो भी इनपुट एलिमेंट आ रहे हैं रनिंग स्ट्रीम ऑफ़ इंटीजर्स के अंदर, उनके लिए मीडियम मीडियन बताना चाहता हूँ मैं राइट अगर आप यहाँ, अगर आप यहाँ पर क्वेश्चन में देखेंगे तो लेट से ये देखो यहाँ पे मेरे पास वन टू थ्री आया। तो मैंने दे दिया ना मीडियन कि सिर्फ़ वन तक आंसर वन है, फिर वन टू तक आंसर फिर भी वन है, फिर वन टू थ्री के लिए आंसर टू है, इस प्रकार मैं आंसर दे रहा हूँ। तो सिंपल है, मैंने बोला ज़ीरो से एन तक चलाओ और बहुत आसान गेम है, एलिमेंट ले लो आप, एलिमेंट इज इक्वल टू जो भी आपका एरे है उसका आई इंडेक्स जो पड़ा हुआ है, आपने आंसर निकाल लिया इस मीडियन वाले फ़ंक्शन कॉल करके, कॉल मीडियन कर दिया, इसके अंदर पास कर दिया आपने क्या, एक तो एलिमेंट और कुछ और कुछ और कुछ, क्या है वो कुछ, वो समझते हैं। तो जब मैंने आपको बोला कि यार मीडियन जो है उसके लेफ़्ट वाला पार्ट है और राइट वाला पार्ट है, लेफ़्ट वाले पार्ट में सब छोटा है, राइट वाले पार्ट में सब छोटा है, इसको विजुअलाइज करके देखते हैं एक बार। मैंने बोला कि जो मीडियन है ना यार, वो इस प्रकार का है कि एक मीडियन, एक लेफ़्ट वाला पार्ट है और एक राइट वाला पार्ट है। इसको मैंने बोला लेफ़्ट, इसको मैंने बोला राइट, ठीक है। मुझे पता है कि यहाँ पर जो एलिमेंट है वो सारे के सारे एलिमेंट जो हैं वो छोटे हैं एम से, और यहाँ पर जो एलिमेंट है वो सारे के सारे एलिमेंट ग्रेटर देन है एम से, ठीक है। बात समझ में आ रही है? अभी के लिए उसको थोड़ा समझ के देखो, थोड़ा बहुत चेंजेस करेंगे इस लॉजिक के अंदर अभी हम, ठीक है। अभी थोड़ा जैसे बोलता रहा हूँ मैं समझते जाओ। तो मैंने क्या बोला, बहुत गेम आसान है, आ, मुझे क्या पता है ये एक सॉर्टेड ऑर्डर में होने वाला है, मतलब मैं चाहता हूँ सॉर्टेड ऑर्डर में तभी तो मीडियन निकाल पाऊंगा। तो लेट से मैंने अगर ये बोल दिया कि दोस्त ये मैक्स हीप है, ये एक मैक्स हीप है और दोस्त ये एक मिनी हीप है, समझने की कोशिश करते हैं एक बार क्यों भैया, क्यों? क्योंकि ध्यान से देखो, लेट से अगर मैं मीडियन से पहले इस एलिमेंट की बात करता हूँ, ये एलिमेंट जो होगा इस पूरे लेफ्ट पार्ट में सबसे बड़ा होगा, राइट, ग्रेटेस्ट होगा, और ये मीडियन से छोटा होगा। पर अगर मैं इस एलिमेंट की बात करता हूँ तो मैंने वही सेम उसी लॉजिक के हिसाब से मैंने बोल दिया कि मैक्स हीप है और इसका टॉप जो होगा, मैक्स हीप का टॉप जो होगा वो सेम यही एलिमेंट होगा। इस एलिमेंट की बात करूँ या फिर मैं इस एलिमेंट की बात करूँ तो एलिमेंट मीडियन से तो बड़ा होगा बट इस पूरे एरे के अंदर सबसे छोटा होगा। तो वही देखो यहाँ पर जो इस मिनी हीप का टॉप होगा वो मीडियन से तो बड़ा है बट मिनी हीप का सबसे छोटा एलिमेंट है, टॉप पे पड़ा है ना इसलिए। समझ में आ रही है? अब मैं आपको बस ये दिखाना चाह रहा हूँ, ऐसा ट्री नहीं है ये। अब मैं आपको ये जो बताया ना लॉजिक, ये विजुअलाइजेशन थी सिर्फ, ये ट्री नहीं है। ऐसा नहीं है कि असलियत में यहाँ पे एक एम पड़ा होगा, यहाँ पे लेफ्ट पार्ट पड़ा होगा, यहाँ पे राइट पार्ट पड़ा होगा, नहीं नहीं नहीं, ऐसा ट्री नहीं है ये। असलियत में क्या है, असलियत में सिर्फ दो ही पार्ट है, जैसे मैंने ऊपर देखा था ना अभी, यहाँ पर मैं आपको बोलता हूँ एक तो मान लो लेफ्ट पार्ट है, एक तो मान लो राइट पार्ट है, उसके आधार पर, साइज के आधार पर मैं मीडियन निकाल लेता हूँ। तो सेम मैंने बोला आपके पास दो ही चीज़ें हैं, एक आपका मैक्स हीप है और एक आपका मिनी हीप है। केस क्या हो सकते हैं, मान लो इनका साइज इक्वल है, अगर दोनों का साइज इक्वल है तो सिंपल है भाई, इसका टॉप का एलिमेंट निकालो, इसका टॉप का एलिमेंट निकालो, है ना। क्या है ये दोनों एलिमेंट, ध्यान से देखो, ये दोनों एलिमेंट अगर इवन के केस में बात करें तो आपको समझाता हूँ अच्छे से एक बार मैं। तो मैंने बोला इवन के केस में क्या होगा, आपका मैक्स हीप का साइज एन होगा और आपका मिनी हीप का साइज भी एन होगा, ठीक है। इसमें कैसे आंसर निकालोगे, इसका टॉप निकाल लो, इसका टॉप निकाल लो, तो बेसिकली यहाँ पे कुछ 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 एलिमेंट है, लेट्स से कि ये चार यहाँ पे और चार यहाँ पे, तो आपको मीडियन इन दोनों इन दोनों एलिमेंट से निकलने वाला है, तो ये दोनों एलिमेंट को यही रिफ्लेक्ट करता है। आपने दोनों का टॉप निकाला और उनका एवरेज निकाल के भैया आंसर दे दिया, खत्म। इस प्रकार। उसी प्रकार अगर सेकंड केस की बात करें कि मान लो ये आपका मैक्स हीप है और मान लो ये आपका मिनी हीप है, इसका साइज एन है और इसका साइज एन माइनस वन है, यहाँ पे ज़्यादा एलिमेंट है, ठीक है, यहाँ पर ज़्यादा एलिमेंट है, हम यानी ये ऑड साइज का एरे है। अगर इसको मैं एरे की फॉर्म में देखूँ तो यहाँ एक दो तीन चार पाँच एलिमेंट हो गए और यहाँ पे एक कम होगा, एक दो तीन चार। मीडियन कौन सा है, ये वाला एलिमेंट है, ये एलिमेंट कौन सा है, ये तो इसका टॉप है, यानी कि मीडियन इस केस में सिंपल आपका मैक्स हीप का टॉप हो जाएगा, खत्म, ज़्यादा मेहनत ही नहीं थी। अगला केस क्या हो सकता है कि मान लो यहाँ एन माइनस वन थे और यहाँ एन एलिमेंट थे, यह है जी आपका मिनी हीप और यह है आपका मैक्स हीप। अगर इसको बना के देखो यहाँ पे तो एरे के अंदर कैसे बनेगा, लेट्स यहाँ पे चार है तो यहाँ पाँच होंगे, ठीक है। यहाँ मीडियन क्या है, ये वाला एलिमेंट, ये वाला एलिमेंट क्या है, इसका टॉप, तो ये क्या हो गया, मीडियन इज इक्वल्स टू आपका मिनी हीप का टॉप। ये समझ में आ रहा है ना कि भैया जब आप ये बोलते हो यहाँ से यहाँ पे सीधे कैसे बताया तो इसका टॉप है, सिंपल है। देखो ये है N minus one element, let say N की वैल्यू जो है पाँच है, तो कितने हो गए, ये चार एलिमेंट हो गए, एक दो तीन चार, ठीक है। तो ये आपका मैक्स हीप वाला पार्ट हो गया। ये है एन, एन की वैल्यू क्या थी पाँच, तो आपका एक दो तीन चार पाँच, ये आपका मिनी हीप वाला पार्ट हो गया, ठीक है। ये वाला जो पहला एलिमेंट होगा, क्योंकि ये सॉर्टेड है, क्योंकि ये पार्ट सॉर्टेड है, तो पहला एलिमेंट जो होगा मिनिमम होगा इन पांचों में, और मिनी हीप का जो टॉप होता है वो भी मिनिमम होता है, इसलिए दोनों एलिमेंट जो है वो सेम ही हैं, इसलिए दोनों एलिमेंट जो है सेम ही है। उसी प्रकार ऊपर जाऊँ, लेट्स यहाँ पे एन की वैल्यू फाइव थी, तो यहाँ पे देखो एक दो तीन चार पाँच और यहाँ पे फोर हो जाएगा, एक दो तीन चार, तो ये हो गया जी आपका मिनी हीप, और यहाँ से यहाँ तक होगा आपका मैक्स हीप। मुझे क्या दिख रहा है कि ऑड साइज है, नो साइज का है, इसका मीडियन क्या होगा, जो पाँच नंबर पे पड़ा होगा, पाँच नंबर क्या पड़ा है, ये पड़ा हुआ है, ये तो मैक्स हीप का लास्ट है, या फिर अगर सॉर्टेड एरे है तो भैया इतने पार्ट में ये मैक्सिमम एलिमेंट होगा, और मैक्स हीप के टॉप पे भी मैक्सिमम एलिमेंट होता है, तो इस सेम ही एलिमेंट की बात चल रही है, समझ रहे हो, इस प्रकार मैं ये बात कर रहा हूँ। या फिर अगर इसकी बात करें, लेट से चार है ये और लेट से ये भी चार है, तो देखो ये पार्ट हो गया आपका मैक्स हीप का, ये पार्ट हो गया आपका मिनी हीप का, ये एक सॉर्टेड एरे है, तो इन चार में ये मैक्सिमम एलिमेंट होगा, तो ये इसके टॉप की बात कर रहा है क्योंकि मैक्स हीप के टॉप पे मैक्सिमम एलिमेंट पड़ा होता है। या फिर अगर इस पार्ट की बात करूँ तो ये आपका सॉर्टेड एरे की वजह से इस पार्ट में सबसे मिनिमम एलिमेंट होगा ये वाला एलिमेंट, और मिनी हीप का टॉप भी मिनिमम एलिमेंट होता है, तो भैया ये सेम एलिमेंट की बात हो रही है, समझ में आई ये चीज़। अब चलते हैं वापस अपने लॉजिक पे, ये थोड़ा बहुत आपको समझाना था, समझ में आ गया होगा। तो इतना करके हमने बस ये जो भी आंसर है इसको अपने जो वेक्टर वाला वेक्टर होगा उसमें पुश करके उसको रिटर्न करा देंगे यार बाद में। ठीक है, सूडो कोड है, ऐसा मत समझना भैया वेक्टर का लिख दिया, पर ठीक है। अब बस, अब अब हमें बस ये कॉल मीडियन वाला फंक्शन समझना है। मैंने क्या बोला कि मैंने एक तो एलिमेंट पास कर दिया, फिर मैंने एक मैक्स हीप पास कर दिया, फिर मैंने एक मिनी हीप पास कर दिया, इस प्रकार। अब बस कॉल मीडियन वाला फंक्शन लिख लेते हैं कि मेरे पास जो मीडियन वाला फंक्शन है उसके अंदर भैया एक तो एलिमेंट आया है, एक तो मेरा मैक्स हीप आया है, एक मेरा मिनी हीप आया है, और मैं चाहूँ तो मीडियन भेज सकता हूँ बाय रेफरेंस में स्टोर करा लूँगा आंसर, या फिर मैं रिटर्न करा लूँ, जैसे मेरा मन करे। लेट से मैंने यहाँ पे बाय रेफरेंस भेज दिया तो फिर मैं आंसर इक्वल टू नहीं करूँगा, फिर ये चीज़ नहीं करूँगा अगर मैंने मीडियन भेज दिया बाय रेफरेंस तो, ठीक है। यहाँ पे जाऊँगा, मैंने क्या बोला, एक स्विच केस लगा लेता हूँ, तीन केस है ना मेरे पास, तो एक स्विच केस लगाया, उसमें सिग्नम फंक्शन कॉल किया, किसके लिए, साइज़ के लिए करा ना मुझे कि इसका साइज़ एन है, इसका ये है, जो भी है। तो मैंने इसमें भेजा मैक्स हीप का साइज़ कॉमा मिन हीप का साइज़। समझ में आ रही है बात? इसके अंदर मैंने क्या किया, केस जीरो सॉल्व किया पहले। केस जीरो मतलब दोनों का साइज़ इक्वल है, दोनों का साइज इक्वल है, लेफ्ट में जो है वो भी एन साइज़ का है, राइट में जो है वो भी एन साइज़ का है। ये तो इवन वाला केस हो गया यार, हमने देखा था ना अभी ऊपर शायद, ये रहा एन एन। इस केस में क्या करते हैं, इस केस में इसका टॉप लेते हैं, इसका टॉप लेते हैं, हम दोनों की एवरेज निकाल के आंसर दे देते हैं। ठीक है, समझ गया। ठीक है, तो अभी तो ये है, अभी तो ये इवन साइज़ का है, इसमें मुझे ये एलिमेंट डालना है, जो एलिमेंट आया है इसको मुझे डालना है। ओके, अब समझते हैं। तो बेसिकली ये आपका मीडियन है जी, जो निकल के आ रहा है आपके मैक्स हीप से और आपके मिन हीप से। ये आपका मैक्स हीप है और ये आपका मिन हीप है। यहाँ पे एन साइज़ है, यहाँ पे एन साइज़ है, यहाँ पे एन साइज़ है, यहाँ पे एन साइज़ है। मैं किसी में भी डाल सकता हूँ इस एलिमेंट को, ठीक है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि इन दोनों मैक्स हीप और मिन हीप के साइज़ में एटमोस्ट वन का डिफरेंस हो। आपने देख लिया होगा पहले केस में दोनों एन थे तो साइज़ का डिफरेंस जीरो था, यहाँ पे जो है ये बड़ा था, ये छोटा था, साइज़ का डिफरेंस वन था, यहाँ पर बड़ा था, ये छोटा था, साइज़ का डिफरेंस वन दोबारा वन था, है ना। उसी प्रकार मैंने क्या बोला, एलिमेंट कहाँ डालूँ, लेफ्ट पार्ट में डालूँ या राइट पार्ट में डालूँ, कैसे पता लगेगा। मैंने सिंपल चेक किया यार, इफ़ जो एलिमेंट मुझे इंसर्ट करना वो बड़ा है मीडियन से, अगर एलिमेंट मीडियन से बड़ा है तो सिंपल लॉजिक है यार, वो मिन हीप में जाने वाला है, उसको मिन हीप में डाल दो। उसको आपने कर दिया मिन हीप डॉट पुश, जो भी आपका एलिमेंट है, तो इसका साइज एन प्लस वन हो गया, एन प्लस वन हो गया। साइज का डिफरेंस क्या आ रहा है, साइज का डिफरेंस वन आ रहा है। ध्यान से देखो, ये छोटा साइज है, ये बड़ा साइज है। कौन से केस की बात हो रही है, इस केस की बात हो रही है यार, ये आपने ये वाला केस देखा था अभी, देखो ये छोटा साइज है, ये बड़ा साइज है। इस केस में क्या करते हैं, इस केस में मिन हीप का टॉप आंसर होता है। ओके, तो आपने बोला कि मीडियन जो है वो मिन हीप का टॉप हो जाएगा, एल्स यानी अगर छोटा है तो छोटा तो क्या होता है, मैक्स हीप में जाता, मैक्स हीप में डाल दिया आपने एलिमेंट जो है, सॉरी मैक्स हीप जो है उसमें पुश कर दिया आपने एलिमेंट। और अब क्या हो गया, अब अगर ध्यान से देखें तो इसका साइज एन प्लस वन हो गया और ये एन हो गया, लेफ्ट वाला बड़ा है अब, यानी कि इस केस की बात हो रही है। इस केस में आंसर क्या निकाला था, मैक्स हीप का टॉप।
ये थोड़ा लेंदी क्वेश्चन है, टेंशन मत लेना, समझ में चीज़ आनी चाहिए बस, टाइम लग जाए कोई दिक्कत नहीं है। एक केस सॉल्व कर लिया आपने, अब चलते हैं केस वन पे। केस वन का क्या मतलब है? केस वन का मतलब है कि लेफ्ट पार्ट जो है वो बड़ा है और राइट पार्ट जो है वो छोटा है, इस प्रकार, ठीक है। तो इस केस में क्या करना है, फिर दोबारा चेक करो, जो एलिमेंट मैं इंसर्ट करना चाहता हूँ अगर वो मीडियन से बड़ा है तो क्या होगा, मीडियन से बड़ा है तो देखते हैं एक बार, आ, मैं राइट में डाल सकता हूँ क्या, चेक कर रहा हूँ डाल सकता हूँ कि नहीं। अगर डाल दूँगा तो एन माइनस वन हट के एन हो जाएगा, दोनों इक्वल हो जाएंगे, ठीक है डाल सकते हो। तो मैंने सिंपल क्या किया, मैंने हीप में एलिमेंट को पुश कर दिया, पहला काम। इसके बाद क्या हो गया, इसके बाद दोनों का साइज जो है ना वो एन एन हो गया। एन एन वाले केस में क्या करते हैं, एन और एन वाले केस में एवरेज निकाल के आंसर दे देते हैं। तो मैंने क्या बोला कि मीडियन क्या हो गया, median is basically average of आपका मैक्स हीप का जो टॉप होगा कॉमा मिन हीप का जो टॉप होगा, खत्म। एल्स वाले केस में क्या होगा, ये स्टार्टिंग में ऐसा था, दोबारा वापस पहले से कर लेते हैं इसको एन माइनस वन। एल्स वाले केस में क्या होगा, मैं क्या यार मुझे इसमें डालना है, बट यहाँ पर अगर डालूंगा तो ये हो जाएगा एन प्लस वन, तो भैया इसका साइज़ तो यार इसका साइज़ और इसके साइज़ के बीच का डिफरेंस दो हो गया, जो कि बेकार है, गलत चीज़ है। मुझे कुछ सोचना पड़ेगा कैसे करूँ इस चीज़ को। मैं दोबारा समझते हैं। मैंने बोला कि स्टार्टिंग में जो आपका स्ट्रक्चर है वो इस प्रकार का है कि लेफ्ट पार्ट में टोटल एन एलिमेंट है और राइट पार्ट में total n minus one element है। मेरे पास एक नया एलिमेंट आया इंसर्ट करने के लिए यहाँ पर, तो यहाँ पर एन प्लस वन एलिमेंट हो जाएंगे और यहाँ पर एन माइनस वन एलिमेंट है। इन दोनों का डिफरेंस जो आ रहा है दो आ रहा है। तो मैं अफोर्ड ही नहीं कर सकता दोस्त, मैं अफोर्ड ही नहीं कर सकता इस चीज़ को। मैं चाहता हूँ सिर्फ एक का ही डिफरेंस हो ताकि मैं निकाल पाऊँ, बैलेंस कर पाऊँ दोनों लेफ्ट और राइट वाली heaps को। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, ऐसा करता हूँ स्टार्टिंग में ना इस एलिमेंट को डालने से पहले, ये जो एलिमेंट मैं यहाँ पर डाल रहा था इसको डालने से पहले इसमें से एक एलिमेंट निकाल के यहाँ डाल देता हूँ। तो उससे क्या होगा, जब मैं स्टार्टिंग में इसमें से एक निकाल के, मतलब पहला स्टेप क्या कहता है कि आपने इसमें से एक निकाल के इसमें डाल दिया, तो साइज़ क्या हो गया, अब ये एन माइनस वन हो गया और ये एन हो गया। अब जो एलिमेंट आया ना उसको इंसर्ट कर लो, अब कोई दिक्कत नहीं है, अब इसको इसमें इंसर्ट कर लो, खत्म। फिर ये एन साइज हो जाएगा, ये भी एन साइज हो जाएगा, बहुत बढ़िया। तो इन शॉर्ट मैंने बोला कि पहले मैं ऐसा करता हूँ, मिन हीप में डाल देता हूँ, क्या डालता हूँ, मिन हीप में डाल देता हूँ जो भी मैक्स हीप के टॉप पे पड़ा है, ताकि साइज बैलेंस हो जाए, ठीक है। अब उसको मैक्स हीप से हटा देता हूँ, मैक्स हीप से हटा देता हूँ, हटा दिया। फिर मैं मैक्स हीप के अंदर जो मेरा एलिमेंट आया है वो डाल देता हूँ, वो डाल दिया। अब मेरा साइज एन और एन हो गया, तो उस केस में मेरा आंसर है इस प्रकार का होता है, तो ये सेम कॉपी कर देना यहाँ पे, डन, ये वाला केस भी हो गया। अब चलते हैं हमारे केस माइनस वन पे, ठीक है, केस माइनस वन पे चलते हैं। माइनस वन क्या होता है भैया, मैंने बताया था ना ए लेस देन बी जब होगा तो माइनस वन हो जाएगा। तो इन शॉर्ट जब आपका मीडियन के लेफ्ट में जो है वो एन माइनस वन हो और राइट में जो है वो एन साइज का हो, तब की गेम है ये। इसमें पूछा पहले मैंने कि if element is greater than median, उस केस में क्या करना है। मैं तो यहाँ डालना चाहता हूँ, पर अगर यहाँ पर डाला तो ये हो जाएगा एन तो ये हो जाएगा एन प्लस वन साइज़ और ये हो जाएगा एन माइनस वन। यार फिर से वही गलती होगी, डिफरेंस तो दो आ रहा है ना। तो इस केस में क्या करते थे, डालने से पहले मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं इसमें से एक एलिमेंट उठा के इसमें डाल दूंगा, तो इसका साइज़ हो गया एन, ठीक है, और इसका साइज़ हो गया एन माइनस वन। फिर जो मुझे ये पहला स्टेप है, फिर जो मुझे एलिमेंट इंसर्ट करना था, फिर जो मुझे एलिमेंट इंसर्ट करना था वो इंसर्ट कर दूंगा, वो इंसर्ट कर दिया। आफ्टर इंसर्शन इसका साइज हो गया एन, तो एन और एन, और इसको सॉल्व करना आसान है, अभी हमने देखा। तो हमने बोला पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ से उठा के, तो मैंने बोला कि मैक्स हीप के अंदर पुश कर रहा हूँ मैं, मैक्स हीप के अंदर पुश कर रहा हूँ क्या, मिन हीप का टॉप। फिर मुझे उसको मिन हीप से हटाना भी पड़ेगा जो मैंने पुश किया मैक्स हीप के अंदर, बढ़िया। और फिर मुझे एलिमेंट इंसर्ट करना है, तो मैंने बोला कि यार मिन हीप में पुश करना है क्या एलिमेंट, और इसके बाद मुझे आंसर्स निकालना है, तो मीडियन निकाल लिया मैंने। मीडियन को मैं दो नंबर से दिखा रहा हूँ, मीडियन और एम सेम चीज़ मानना, ठीक है। वो मैंने एवरेज निकाल लिया यार दोनों टॉप्स की, एक तो मिन का टॉप और एक मैक्स का टॉप। सूडो कोड है, इसको उसमें मत जाना कि सिंटैक्स गलत लिख दिया क्या लिख दिया वगैरह। एल्स पार्ट, एल्स पार्ट में क्या करना है, चलो एल्स पार्ट में चलते हैं, शुरू से बना देते हैं इसको कि चलो एम यहाँ पर स्टार्टिंग में था, ये इसका लेफ्ट पार्ट है जिसका साइज एन माइनस वन है, ये इसका राइट पार्ट है इसका साइज एन है। मैं यहाँ पे एलिमेंट डालना चाहता हूँ, इसका साइज एन हो जाएगा और इसका साइज एन है, डन है, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने एलिमेंट डाल दो भाई, एलिमेंट डाला आपने मैक्स हीप में, max heap dot push element, और आपने उसके बाद क्या बोला कि एन और एन हो गया, तो सिंपल ये वाली चीज़ दोबारा कॉपी कर देना यहाँ पे। इतना करने के बाद आप वापस करते चले जाएंगे अपने फंक्शन पे, रिटर्न खत्म। इस प्रकार आपने इस कोड को कर लिया। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी वाइज अगर आप यहाँ पर देखें तो आप क्या कर रहे हैं, आप हर एक एलिमेंट को उठा रहे हैं और पूछ रहे हैं कि यार इसको लेफ्ट पार्ट में डालूं या राइट पार्ट में डालूं। हर एक एलिमेंट को, total number of element N है, इंसर्ट कर रहे हैं, यानी लॉग एन कॉम्प्लेक्सिटी। आपकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी सोल्यूशन की क्या हो गई, O of N log N, ठीक है। पुराने वाले सोल्यूशन हमने ऊपर देखा था उसकी एन स्क्वायर थी यार, तो हमने ऑप्टिमाइज तो कर दिया भाई, हमने ऑप्टिमाइज तो कर दिया, यहाँ पे हमने ओ ऑफ एन स्क्वायर में निकाली थी, तो ठीक है, ऑप्टिमाइज सोल्यूशन तो हमने लिख दिया। अब फटाफट इसको कोड कर लेते हैं क्योंकि थोड़ा लेंदी सा हो गया है, फटाफट इसको कोड कर लेते हैं और देखते हैं कि चलेगा कि नहीं चलेगा। चलो शुरू करते हैं, एक बार रीलोड कर लेता हूँ। तो शुरू करते हैं इसको। सबसे पहले मैंने बोला कि मेरे को एक आंसर का एरे चाहिए, वेक्टर इंट आंसर निकाल लिया, एक लूप चलाया मैंने for int I is equal to zero से लेके आई लेस देन एन तक। एन क्या है, एन क्या है समझ लेते हैं दोबारा, एन क्या है, one two three, N size होना चाहिए, आई प्लस प्लस, ठीक है। मैं क्या करूँगा इसके अंदर, इसके अंदर मैंने आपको बताया था यहाँ पे अभी हम क्या करेंगे। सबसे पहले मैंने लेट से जरूरत नहीं एलिमेंट की, मैंने सिंपल एक फंक्शन कॉल कर दी, कॉल मीडियन। इसके अंदर मैंने अपना एरे पास कर दिया, अपना मैक्स हीप पास कर दिया, अपना मिन हीप पास कर दिया और मैंने अपना मीडियन पास कर दिया, ठीक है। यहाँ मेरे को बनाना पड़ेगा मैक्स हीप और मिन हीप। मैंने बोला कि प्रायोरिटी क्यू इंट प्रायोरिटी ऑफ इंट, ये मेरा मैक्स हीप हो गया जी। और मैंने बोला priority queue of int comma vector int comma greater int min heap, ठीक है। एक मीडियन निकाल लेते हैं, int median equals to minus one starting के अंदर यहाँ पे आ गया, जो भी मेरा आंसर आएगा उसको पुश बैक कर दूँ आंसर के अंदर, आंसर डॉट पुश बैक, इसके अंदर मीडियन को मैंने इंसर्ट कर दिया और इस आंसर को मैंने रिटर्न कर दिया। बहुत बढ़िया, मैंने यहाँ पर प्रायोरिटी की यूज़ करी है, इंक्लूड कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ अपना फंक्शन लिख लेते हैं फटाफट, वॉइड कॉल मीडियन, यहाँ पर मैंने पास कर दिया है एक तो आपका array vector int A R R, फिर मैंने पास किया है प्रायोरिटी क्यू, इसका नाम दिया मैक्सी, फिर मैंने अपना मिन ही पास किया है, मिनी रख दिया इसका नाम, और फिर मैंने अपना मीडियन पास किया, ठीक है। एक फंक्शन बना लिया मैंने सिग्नम वाला, int signum int a comma int b, मैंने बोला कि दोस्त if a is equal to is equal to b return zero, else if a greater than b return one, else return minus one. बहुत बढ़िया। यहाँ पे मैं आया, यहाँ पे मैंने स्विच केस लगाया, स्विच, यहाँ लिखा मैंने सिग्नम फंक्शन सिग्नम, यहाँ पर एक तो मैक्स हीप का साइज चाहिए मुझे, मैक्स हीप डॉट साइज, इसका नाम हमने मैक्सी रखा हुआ है, maxi dot size comma mini dot size, ठीक है। पहले केस की बात कर लेते हैं यहाँ पे, केस ज़ीरो, केस ज़ीरो में क्या करना है फटाफट देख लेते हैं एक बार। केस ज़ीरो आपका जो है वो है ये वाला, इसमें आपने चेक किया कि इफ़ एलिमेंट जो है, एलिमेंट क्या है वैसे, यहाँ मुझे एलिमेंट पास करना था, इंट एलिमेंट, एलिमेंट पास करना था ना, A R R F I, int if element is greater than median, इस केस में क्या करूँगा, इस केस में मुझे मिन हीप डॉट, यार इसका नाम भूल जाता हूँ, मिन हीप डॉट पुश, क्या कर दिया, एलिमेंट पुश कर दिया इसमें। मीडियन क्या हो गया इस केस में, median equals to min heap का टॉप। एल्स के अंदर मुझे क्या करना है, मैक्स हीप में पुश करना है, और मीडियन को अपडेट करना है। चलो एक केस तो हो गया, इसको ब्रेक कर देते हैं ना, स्विच केस में आपको याद होगा ब्रेक करना पड़ता है। केस वन मैंने सेम लिखा, if element is greater than median. इस केस में क्या करना है, केस वन में मिन हीप में पुश करेंगे पहले, फिर एवरेज ले लेंगे। ठीक है, और फिर एवरेज निकाल लेंगे। मीडियन इज इक्वल्स टू, मुझे क्या करना है, दिस बाई टू, दिस के अंदर क्या है, दिस के अंदर दो एलिमेंट है, एक तो मिन हीप का टॉप, मैक्स हीप का टॉप। ठीक है, ये हो गया। इसके बाद यहाँ मिन heaps, मैक्स हीप से निकाल के मिन हीप में पुश करना है, mini dot push, maxi dot top, maxi dot pop, और फिर आपको मैक्स में पुश करना जो भी एलिमेंट आया। और फिर आपको ऊपर वाला ही दोबारा से कॉपी कर देना है, या फिर अगर चाहें तो इफ एल्स के बाहर लिख दो और ब्रेक से पहले लिख दो तब भी चल जाएगा, जैसे आपको अच्छा लगे। ठीक है, केस माइनस वन, यहाँ मैंने क्या लिखा, केस माइनस वन में क्या लिखा हुआ है कि यार मैक्स हीप, ये तो बार बार सेम गलती नहीं कर देता, बार बार लिख देता हूँ, मैक्स हीप में पुश कर दो, मिन हीप का टॉप, उसके बाद मिनी में से पॉप भी करना पड़ेगा, उसके बाद मिनी में पुश भी करना पड़ेगा। ठीक है, और उसके बाद मुझे मीडियन को अपडेट भी करना पड़ेगा। ठीक है, ये हो गया। एल्स केस में चलते हैं इसके। एल्स केस में हम गए, मैक्स हीप में पुश करना है एलिमेंट, और हमें फिर मीडियन जो है वो सेम कॉपी पेस्ट, चाहो तो इफ एल्स के बाहर लिख लो, ब्रेक से पहले लिख लो, तब भी चल जाएगा। ठीक है, इतना काम हो गया, आई थिंक बहुत है। और इसको हम फटाफट से एक बार रन करके देखते हैं चलेगा या छोटी मोटी गलतियां देगा। तो रन करते हैं फटाफट। यहाँ पर कुछ गलती आ गई, ये क्या पॉइंटर टाइप का है, लाइन नंबर 15 पर हम गए। अच्छा यहाँ गलती है, यहाँ बाय रेफरेंस पास करना था, स्टार पता नहीं क्यों लिख दिया मैंने। एक तो ये गलती थी, ये शॉर्ट हो गया। और कुछ चेक कर लेते हैं। मीडियम स्टार्टिंग में ज़ीरो भेजो बेटा, माइनस वन नहीं भेजना, गलत आंसर आ जाएगा फालतू में। अब चलाओ, Correct answer, correct answer, correct answer. Submit कर लो, सबमिट कर लो, सबमिट कर लो। करेक्ट आंसर, बहुत बढ़िया, मजा आ गया। तो इस प्रकार हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। Time complexity of n log n, n is a number of element present in the आपका इनपुट। बढ़िया, तो इस प्रकार आपने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। बहुत आसान था, बहुत टाइम लगा के हमने सॉल्व करवाया आपको, आपसे इस क्वेश्चन को, और दो ही क्वेश्चन कराए इस Video में, तब भी बहुत हैवी Video बनी है, जानबूझ के टाइम लिया गया इसके अंदर, ठीक है, ताकि आपको अच्छी क्लैरिटी मिल जाए। तो इस प्रकार इस क्वेश्चन को हमने सॉल्व कर लिया दोस्त, और चीज़ें बहुत आसान थी। कोड देखो कितना क्लीन है, कुछ खास दिक्कतें भी नहीं है। इम्प्रोवाइजेशन, इंट ए बी को थोड़ा अच्छा नाम दिया जा सकता था, और देखें और क्या अच्छा नाम दे सकते हैं। बाकी क्लैरिटी पूरी है, क्लैरिटी पूरी है। इंडेंटेशन यहाँ पे अच्छी की जा सकती है, एक टैब मारेंगे तो ज़िंदगी अच्छी हो जाएगी। लो अच्छा हो गया ये भी। अब और कोई इशू नज़र आ रहा है इस कोड के अंदर? और इसको थोड़ा सा फॉर्मेटिंग कर लो अच्छी सी यार। आई थिंक उसके अलावा सब कुछ ठीक है। थोड़ा स्पेसेस वगैरह अच्छे से देते तो और अच्छा लगता, सुंदर होता, ठीक है। और कोई improvisation? I think answer I call median function का नाम अच्छे से किया जा सकता है, गेट मीडियन टाइप्स, कुछ भी मतलब अच्छा सा। Call median is not a good name, A R F I push back, ठीक है, बाकी सब ठीक है, बहुत बढ़िया। तो इस प्रकार हमने इन दो क्वेश्चन को सॉल्व कर लिए। Median stream, smallest range from k list, आपको ये खुद करने हैं तो और अच्छे से आएंगे। एक होमवर्क आपके लिए मैं बता देता हूँ आपको, लीट कोड पे एक क्वेश्चन है re organise string, या फिर क्वेश्चन का लिंक मैं शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, वहाँ से आप जा सकते हो। तो वो आपको होमवर्क में करना है। और एक चीज़ और, तो यूट्यूब पर जाएंगे और वहाँ पर जाकर सर्च करेंगे Love Babbar 450 Questions, और आपकी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। वहाँ से आप जाएंगे उसको Video के अंदर, Video के अंदर जाएंगे, एल्गो एक्सपर्ट की ऐड आएगी, नीचे जाएंगे, यहाँ पर ड्राइव का लिंक होगा, उसको ओपन करेंगे। ओपन होने में एक सेकंड लगाएगा, उसको वेट करेंगे। यहाँ पर फटाफट जाएंगे heaps के ऊपर, heaps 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 heaps, हाँ, तो यहाँ पर हमने majority question I think more than 60% question कर लिए हैं, 60-70%। बाकी बचे क्वेश्चन में आपको प्रैक्टिस करने हैं, आपके लिए होमवर्क है heaps के लिए। और heaps हमारा यहाँ पर समाप्त होता है, हम बढ़ेंगे हमारे अगले टॉपिक की तरफ। तो इस में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट Video में। कमेंट सेक्शन में जरूर बता के जाएं कैसा लग रहा है आपको, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। Video बहुत लंबी बनाई गई जानबूझ के, ताकि आपको इस मुश्किल क्वेश्चन की क्लैरिटी अच्छे से मिल जाए और दोबारा कभी रिवाइज करने का भी मन ना करे, क्योंकि अच्छे से आता है। तो इस में इतना ही, मिलता है आपसे नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए बाय।